धनुष ने उदासीनता से उत्तर दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता कि वे कौन हैं, जब तक वे पहले हम पर गोली चलाने की हिम्मत करेंगे, हम उनके जीवन का दावा करेंगे। मेरे शब्दों को याद रखना, मैंने उन लोगों के खिलाफ कभी कार्रवाई नहीं की है जो मुझ पर हमला नहीं करते हैं, लेकिन अगर वे ऐसा करते हैं तो मैं उन्हें सैकड़ों गुना कीमत चुकाऊँगा। वुल्फ हेड ने अपने होंठ चाटे। उन्हें अचानक लगा कि धनुष का अनुसरण करने पर उनका भावी जीवन असाधारण रूप से शानदार होगा। वह ब्लेड चलाने, खून बहाने और गोलियों से बचने का आदी था। छह महीने के सामान्य जीवन का अनुभव करने के बाद उन्हें असहज और प्रताड़ित किया गया। और आज रात उन शानदार दिनों में लौटने का उनका शुरुआती बिंदु था। परित्यक्त कारखाने की परिधि में इचिरो यामामोटो ने अपनी दूरबीन ली और कारखाने के अंदर की स्थिति का अवलोकन किया। उसके बगल में एक नकाबपोश महिला का शानदार शरीर था, जो हवा में एक ठंडी आभा बिखेर रहा था। जबकि उनके पीछे चार नकाबपोश पुरुष काले रंग में पश्चिमी चाकू लिए हुए थे, जैसे कि वे टीवी श्रृंखला में जापानी निंजा थे। कुवाको, तुम्हारा निशाना टैगोर है। मैं उसे जिंदा चाहता हूं, उसे बिल्कुल नहीं मरना चाहिए, इचिरो यामामोटो ने कहा, क्योंकि उन्होंने दूरबीन को वापस ले लिया और गहरे स्वर में बात की। नकाबपोश महिला ने ठंडी आवाज में जवाब दिया, अगर मैं काम पूरा नहीं कर पाई तो मैं आत्महत्या कर लूंगी। इचिरो यामामोटो ने अपना सिर हिलाया, आपको ऐसा वादा करने की जरूरत नहीं है। याद रखें कि आप यामामोटो कबीले के एकमात्र वारिस हैं और साथ ही North Star One Blade School के भावी स्कूल मास्टर भी हैं। कोई भी मर सकता है, लेकिन आपको नहीं मरना चाहिए। एक नकाबपोश महिला खामोश थी, फिर भी उसकी आंखों में दृढ़ता बेहद घनी थी। इचिरो यामामोटो ने चुपके से आह भरी। उसने लहराया और आदेश दिया, उन ग्रिम रीपर्स की भाड़े के सैनिकों पर हमला करो और मार डालो और युवान झेंगक्सुआन को पकड़ो। तुरंत रात की आसपास की मंद रोशनी में सिलहूट ने चुपचाप कारखाने के इंटीरियर में घुसपैठ कर ली। उनकी चाल बड़ी अजीब थी। जैसे ही वे कारखाने के सबसे गहरे हिस्से में पहुंचे, समूह में तीन समन्वय में चल रहे थे। रुकना। इचिरो यामामोटो ने कारखाने से लगभग 10 मीटर दूर अपनी गति रोक दी और अपने वायरलेस ईयरफोन के माध्यम से रुकने का आदेश दिया। उसके सामने ग्रिम रीपर्स के भाड़े के दो सदस्यों के शव अभी ठंडे नहीं हुए थे। वे अपनी गर्दन पर घाव और छेदे हुए दिलों से मर गए। वे मित्सुबिशी सेना के चाकू चलाने वाले किसी व्यक्ति द्वारा मारे गए थे। जमीन पर पदचिन्हों से देखते हुए संख्या दो या तीन होनी चाहिए, दूसरी पार्टी बहुत मजबूत है। कम से कम हत्या करने में तो माहिर हैं, क्योंकि इन दोनों को तो पहरेदार होना चाहिए। नकाबपोश महिला गहरे स्वर में बोली। इचिरो यामामोटो ने भारी स्वर के साथ कहा, परिधि की जांच करें और देखें कि क्या ग्रिम रीपर्स के थे भाड़े के अन्य शव हैं।
रिपोर्ट एक लाश मिली। रिपोर्ट करो, यहाँ दो मरे हुए लोग हैं। रिपोर्ट करो, यहाँ एक लाश है। इचिरो यामामोटो के कानों में उनके वायरलेस ईयरफोन के माध्यम से रिपोर्ट प्रसारित की गई। उसका चेहरा कुछ भद्दा हो गया। जिन लोगों को उन्होंने ग्रिम रीपर स्किथ भाड़े के सदस्यों की निगरानी के लिए भेजा था, उन्होंने उन्हें यह कहते हुए एक रिपोर्ट दी थी कि वे केवल 20 शेष के साथ वापस आ गए हैं। उसने सोचा कि उन्होंने युआन झेंगक सुआन को पकड़ लिया है और उन्हें गंभीर नुकसान होने और फिर एक आश्चर्यजनक हमला करने का मौका मिलने वाला था। वह तब इन लोगों को नष्ट कर देगा और अंतिम विजेता बन जाएगा। हालाँकि इस अचानक विकास ने उन्हें नुकसान पहुँचाया और यह नहीं पता था कि कैसे प्रतिक्रिया दें। आधा मिनट गहराई से सोचने के बाद इचिरो यामामोटो जल्दी से एक बड़े पेड़ के पीछे छिप गया और चिल्लाया, टैगोर, क्या तुम अभी भी जीवित हो? यह इचिरो यामामोटो है। कारखाने के अंदर बाहर से आती आवाज सुनकर धनुष ने अपनी भौहें सिकोड़ लीं। उसने दूसरों की ओर देखा और पूछा, इचिरो यामामोटो जापानी? वोल्फ हेड की आंखों में एक ठंडी चमक चमक उठी जब उसने भारी लहजे में कहा, वह जापान से यामामोटो कबीले का कुलपति है। एक बहुत ही प्रतिष्ठित और उच्च कोटि की हस्ती। साथ ही उनकी एक और पहचान है। वह North Star One Blade School में मास्टर हैं। धनुष की जापानियों के प्रति बुरी राय थी। इस देश के लोगों का स्वभाव बहुत मजबूत और आक्रामक था। यह कहा जा सकता है कि यह मनोवृत्ति का यौन रोग था। पूरे इतिहास में उनके देश ने कमजोरों को धमकाया और मजबूत लोगों से डरते रहे। उन्होंने एक बार चीन पर आक्रमण और अतिक्रमण भी किया था और इस भूमि पर अपना आतंक का खूनी शासन छोड़ गए थे। धनुष ने अपना मोबाइल निकाला और युआन झेंगक सुआन को कॉल किया। उसके बाद उन्हें पता चला कि ये जापानी उन ताकतों में से एक थे जिन्होंने उनसे कोर डेटा और जानकारी छीनने की कोशिश की थी। इनमें से किसी को पीछे नहीं छोड़ने के लिए तैयार हो जाओ। धनुष ने गंभीर स्वर और अभिव्यक्ति के साथ आदेश दिया। बाहर इचिरो यामामोटो ने अपनी भौहों को गहराई से सिकोड़ लिया। अंदर से कोई जवाब नहीं आया, उसे एक बुरा पूर्वाभास दिया। हालाँकि उनका अहंकारी रवैया था और इस समय वे जो जनशक्ति साथ लाए थे, वे सभी नॉर्थ स्टार वन ब्लेड विशेषज्ञ थे। आथ उन्होंने दो मिनट प्रतीक्षा करने के बाद तुरंत आगे बढ़ने का आदेश जारी कर दिया। कश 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 कश। चार North Star One Blade ninja को स्नाइपर राइफलों द्वारा सीधे मार दिए जाने के कारण आग की लपटें निकल गईं। लानत है। ध्यान से। इचिरो यामामोटो ने शाप दिया। उसने अपनी पिस्तौल कमर से निकाली और फिर फैक्ट्री की ओर बढ़ता रहा। गोलाबारी शुरू हो गई। दोनों ओर से फायरिंग हो रही थी, लेकिन स्थिति गतिरोध की बनी रही। कारखाने के अंदर के लोग बाहर नहीं आए, फिर भी इचिरो यामामोटो द्वारा लाए गए विशेषज्ञ आग के जाल को नहीं तोड़ सके और कारखाने में घुसने में असमर्थ रहे। इचिरो यामामोटो इस समय गुस्से में थे क्योंकि उनके अलावा दो निंजा अचानक जमीन पर गिर गए, उनके सिर गोलियों से छलनी हो गए। क्या? उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि उसके पीछे अब भी दुश्मन होंगे। इस समय उसके मन में भय घर कर गया। इससे पहले कि वह पीछे हटने का आदेश जारी कर पाता, एक भूत जैसी आकृति कारखाने से निकली। गोलियों की आवाज तुरंत कई गुना अधिक तीव्र हो गई। लानत है।
जल्दी पीछे हटो। मार डालो और हमारे रास्ते को खून से उड़ा दो। इचिरो यामामोटो दहशत में आ गया। उन्होंने चीनियों की प्राचीन कहावत को याद किया कि वे एक जार में कछुए की तरह थे, पूरी तरह फंसे और फंसे हुए थे। उसे लगा कि ऐसी स्थिति में वे ही हैं। शू इचिरो यामामोटो के बगल में एक अजीब सिलहुट दिखाई दिया। यह नकाबपोश महिला थी। उसने भारी स्वर में कहा, मास्टर, मेरे साथ चलो। इचिरो यामामोटो ने नकाबपोश महिला के सुझाव को खारिज कर दिया और डांटा, मूर्ख महिला, तुम बहुत डरपोक हो और खतरे से डरती हो। भले ही दुश्मन ने हमें घेर लिया हो, हम अपना रास्ता खून से उड़ा देंगे। सब लोग अपने गधे को मेरे पास ले जाएं। निकट आएं। बेवकूफ! नकाबपोश महिला चिल्लाई क्योंकि उसका फिगर तुरंत गायब हो गया। इस वक्त धनुष फैक्ट्री से निकल चुका था। उसने लगातार तीन गोलियां चलाईं और तीन जापानी निंजाओं को मार डाला। जैसे ही उसने दुश्मन के नेता को देखा, उसने अचानक अपनी भौहें कस लीं। अपने आध्यात्मिक अर्थों में उन्होंने पाया कि वे सभी निंजा एक निश्चित दिशा में आगे बढ़ रहे थे, जबकि एक जोरदार आकृति किनारे की ओर भाग रही थी। इसके अलावा आकृति की गति बेहद तेज थी। इसके अलावा उन्होंने अपने अलावा काश्तकारों के बीच किसी को भी नहीं देखा था जो इतनी तेज गति रख सके। भागना चाहते हैं ए नकाबपोश महिला की ओर दौड़ते ही धनुष की परछाई चमक उठी। करीब दस सेकेंड बाद धनुष ने नकाबपोश महिला का रास्ता रोक लिया था। उसके हाथ में लगी बंदूक भी उसके निशाने पर थी। उसने ट्रिगर खींच दिया। Bang bang bang. तीनों गोलियों को आधे चांद के ब्लेड द्वारा अवरुद्ध कर दिया गया था, जिससे हर जगह चिंगारी भड़क उठी थी। नकाबपोश महिला अजीब तरह के कदमों से चल रही थी क्योंकि उसका शरीर लगातार चमक रहा था। एक क्षण बाद वह पहले से ही सात या आठ मीटर दूर थी। धनुष का चेहरा और गंभीर हो गया। दूसरी पार्टी गोलियों के प्रक्षेप वक्र को पकड़ने में सक्षम थी और यहां तक कि उस पल से बचने में भी सक्षम थी जब उसने उन्हें अवरुद्ध कर दिया था। इससे संकेत मिलता है कि दूसरे पक्ष की ताकत उसके विचार से कहीं अधिक शक्तिशाली थी। आप कभी नहीं बच सकते। यदि तुम मरना नहीं चाहते तो आज्ञाकारी रूप से समर्पण करो। धनुष ने पिस्तौल को अपनी जेब में रखा और मित्सुबिशी सेना का चाकू निकालकर नकाबपोश महिला की ओर दौड़ पड़ा। उसकी गति उससे लगभग दोगुनी तेज थी। कुछ ही सांसों में उसने एक बार फिर उसका रास्ता रोक लिया। है। नकाबपोश महिला कोमल स्वर में जोर से चिल्लाई। उसके हाथों में आधे चांद के आकार के ब्लेड ने ब्लेड शेड्स की परतों पर परतें बनाई और धनुष की ओर बढ़ने की कोशिश की। उसका ब्लेड प्ले बेहद अलौकिक था क्योंकि इसने सीधी दिशा में हमला किया और धनुष के शरीर के सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं को निशाना बनाया। झंझनाना, बजना बजना। धनुष ने हमलों को टाल दिया और उसे रोकने के लिए अपने खंजर का इस्तेमाल जारी रखा। पलक झपकते ही उसने अपना खंजर वापस ले लिया, उस पर सात आठ दरारें दिखाई दे रही थीं। हम धनुष ने अपने पूरे शरीर में तारे की शक्ति को परिचालित किया और दूसरे दल द्वारा उस पर काटे गए ब्लेड को पल भर में रोक दिया। उसका शरीर नकाबपोश महिला की ओर दौड़ा और उसके शरीर के पीछे एक छाया की तरह चला गया, जबकि उसके हाथ में मित्सुबिशी सेना के चाकू ने उसके हमलों को उसके महत्वपूर्ण बिंदुओं की ओर रोक दिया और फिर उसके बाएं कंधे को छेद दिया।
धनुष के दूसरे हाथ ने मुट्ठी बनाई और महिला के पेट में गंभीर रूप से फट गया। टकराना। नकाबपोश महिला का शरीर उल्टा उड़ गया, उसके मुँह से खून के छींटे छूट गए और वह फिर ज़ोर से ज़मीन पर गिर गई। धनुष का शरीर चमक उठा और उसके सामने दिखाई दिया, बहुत तेज़ी से गति में उसके कई प्रतिबिंबों को सील कर दिया और उसे उठा लिया। मैंने तुमसे कहा था, तुम कभी नहीं बच सकते। धनुष नकाबपोश महिला के नकाब की ओर बढ़ा और तुरंत बाद काफ़ी हैरान हो गया। नकाबपोश महिला के पास लुभावनी सुंदरता थी और उसकी भौहों के बीच एक नाखून के आकार का तितली पैटर्न भी था। उसकी सुंदरता के साथ युग्मित पैटर्न ने उसे शैतानी रूप से मंत्रमुग्ध कर दिया। मुझे मार डालो। नकाबपोश महिला बर्फीली आवाज़ में बोली। भले ही वह यह जानकर चौंक गई थी कि वह अपने शरीर को हिला नहीं पा रही थी, लेकिन उसे लगा कि दुश्मन के हाथों गिरना मौत से अलग नहीं है। इस बिंदु पर उसे सबसे ज़्यादा पछतावा इस बात का था कि उसके पिता ने एक साल पहले ही उसके दांतों में जहर का कैप्सूल ज़बरदस्ती निकाल लिया था। धनुष ठंडेपन से मुस्कुराया, तुम मरना चाहते हो? तुम चाहो भी तो मेरे हाथों में पड़कर मरने की इच्छा बड़ी कठिन है। मैं आपको बताना भूल गया, मैं भी एक डॉक्टर हूँ। भले ही कोई मेरे सामने अपनी जीभ काट ले, आत्महत्या करने की कोशिश कर रहा हो, अपना गला काट रहा हो या अपने दिल को छुरा मार रहा हो, फिर भी मैं उसे घंटों जीवित रख सकता हूँ। इसलिए तुम अपने आप को मारना छोड़ दो, नहीं तो मैं तुम्हें तुम्हारे जीवन के अंतिम घंटों में इस दुनिया की सबसे क्रूर और दर्दनाक यातना चखाऊँगा। नकाबपोश महिला ने धीरे से अपनी आँखें बंद कर लीं। वह अपने बल पर जितनी आश्वस्त थीं, लेकिन धनुष ने बड़े ही अजीबोगरीब तरीकों से उन्हें मात दे दी। वह वास्तव में इस बात से अनभिज्ञ थी कि उसने जो कहा वह सच था या झूठ। यह शर्मनाक था। लज्जा उसके हृदय को आग की ज्वाला की तरह जला रही थी। बंदी बना लिया जाना और बंदी बना लिया जाना उनके जीवन का अब तक का सबसे दर्दनाक अनुभव था। दूसरी ओर लड़ाई बहुत तीव्र गति से समाप्त हुई। इचिरो यामामोटो की गोली मारकर हत्या कर दी गई और 40 से अधिक जापानी निंजाओं ने वापस लड़ने की क्षमता खो दी। उनमें से चार पाँच घायलों के अलावा बाकी सभी मारे गए, जबकि धनुष के अधीनस्थ दो घायलों को छोड़कर सभी सुरक्षित निकले। हमें उनके साथ कैसे व्यवहार करना चाहिए, बॉस? धनुष के आगमन को देखकर झोंग टिएकुई की आँखें उसके कंधे पर कुवाको के शरीर की ओर झुकी और फिर एक गहरे स्वर में पूछा। धनुष ने उदासीन भाव से उत्तर दिया, उन सभी को मार डालो। समझा, झोंग टाई कुई ने उच्च स्वर में उत्तर दिया। जैसे ही वह हत्यारों को मारने वाला था। इंतज़ार। कुवाको, जिसकी आँखें बंद थीं, ने अचानक अपनी आँखें खोली और चिल्ला उठी। धनुष ने झोंग टीकुई को इशारा किया और उसे ज़मीन पर फेंक दिया और फिर धीरे से बोला, तुम क्या कहना चाहती हो? कुवाको ने धनुष की ओर देखा और डूबते स्वर में पूछा, तुम लोग कौन हो? आपको यह जानने की ज़रूरत नहीं है कि हम कौन हैं। आपको केवल यह जानने की ज़रूरत है कि हम आपके दुश्मन हैं। युआन झेंगक्सुआन मेरी दोस्त है। तुम उससे निपटना चाहते थे, इसलिए तुम स्वाभाविक रूप से मेरे दुश्मन बन जाओगे। कुवाको ने सिर हिलाया। उसकी नज़र गंभीर रूप से घायल चार पाँच निंजाओं पर पड़ी। कुछ सेकंड सोचने के बाद उसने फिर से धनुष की ओर देखा और कहा, मैं तुम्हारी एक शर्त मान लूँगी, लेकिन तुम्हें उन्हें जाने देना होगा। धनुष ने व्यंग्य करते हुए कहा, शर्तें? आपसे मुझे क्या मिल सकता है?
आपके पास दो विकल्प हैं, जिनमें से आप एक को चुन सकते हैं। सबसे पहले मैं उन्हें फिरौती दे सकता हूँ। दूसरे, यदि तुम उन्हें जाने दोगे तो मैं तीन वर्ष के लिए तुम्हारा दास बन जाऊँगा। फिरौती के पैसे या गुलाम बनना। धनुष ने एक अकल्पनीय अभिव्यक्ति के साथ उत्तर दिया, मैं फिरौती की रकम को समझ सकता हूँ क्योंकि आपको यमामोटो कबीले का सदस्य होना चाहिए। ये ninja North Star One Blade School से होने चाहिए। लेकिन मैंने आजकल गुलाम बनने के बारे में कभी नहीं सुना। वोल्फ हेड अचानक भौहें चढ़ाकर धनुष के पास आया और बोला, बॉस, मैं North Star One Blade School के बारे में जानता हूँ। इस स्कूल का एक बहुत ही असामान्य रिवाज है और वहाँ का हर व्यक्ति बहुत निर्दयी है। फिर भी उनके पास एक लोहे का कानून भी है कि अगर North Star One Blade School के स्कूल मास्टर का उत्तराधिकारी दुश्मन के हाथों में पड़ जाए तो वे मान जाते हैं जीने के लिए तीन साल के लिए अपने दुश्मन के गुलाम बन गए। लेकिन तीन साल बाद विरोधी पक्ष को उन्हें वापस करना होगा। अन्यथा North Star One Blade School विपरीत पार्टी से बदला लेने के लिए अपना सब कुछ दांव पर लगा देगा, भले ही उनके स्कूल को विनाश का सामना करना पड़े। यह North Star One Blade School अजीब तरह का है है ना? धनुष ने विस्मय से उत्तर दिया। वुल्फ हेड ने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे लगता है कि यह जापानियों की बीमार मानसिकता है। सामान्य लोग उन्हें कैसे समझ सकते थे? मुझे लगता है कि चूँकि हमने उनकी तरफ़ से इतने सारे लोगों को मार डाला है, इसलिए यह सबसे अच्छा है कि उन सभी को मार दिया जाए। ऐसा न हो कि हम भविष्य की परेशानियों को पीछे छोड़ दें। धनुष ने कुवाको को देखने से पहले एक पल के लिए सोचा और कहा, आपका यामामोटो कबीला और North Star One Blade School कितनी फिरौती की रकम देने को तैयार होंगे? कुवाको ने उत्तर दिया, मेरा जीवन 300 मिलियन अमरीकी डॉलर का है, जबकि उनका जीवन 50 मिलियन अमरीकी डॉलर का है। उनमें से पाँच कुल मिलाकर 250 मिलियन अमरीकी डॉलर होंगे। तो कुल फिरौती की रकम 550 मिलियन अमरीकी डॉलर है। 550 मिलियन अमरीकी डॉलर, तीन अरब से अधिक आरएमबी। कुवाको की ओर देखते ही धनुष की आँखें छलक उठीं, जिस पर विश्वास नहीं किया जा सकता था। हालाँकि वह अमीर भी था और उसके पास तीन बिलियन आरएमबी से अधिक की कुल संपत्ति थी। अगर उसे पैसा मिल सकता था तो वह वर्तमान में अपने वित्तीय संकट को सीधे हल करने में सक्षम होता। पा धनुष ने अपनी जेब से एक सिगरेट निकाली। टीम लीडर ने जल्दी से अपना लाइटर लिया और उसे जलाने में मदद की। गहरी सांस लेने के बाद उन्होंने फिर धीरे से कहा, आप यामामोटो कबीले के वारिस हैं और North Star One Blade School के भावी स्कूल मास्टर भी हैं। यह सही है, कुवाको ने उत्तर दिया। ठीक है, हम स्थिति कैसे बदल सकते हैं? धनुष ने हँसते हुए पूछा। मैं इन दो शर्तों में से केवल एक को ही स्वीकार करूँगा। कुछ और बेहतर होगा कि तुम अब हमें मार डालो। कुवाको ने भौहें चढ़ाकर जवाब दिया। धनुष ने कहा, बस पहले मेरे शब्दों को सुने और फिर तय करें कि आप अनुपालन करेंगे या नहीं। कुवाको नहीं बोला। धनुष ने फिर जारी रखा, मेरे अधीनस्थ बनो। आगे चलकर तुम्हारे मेरे अधीनस्थ हो जाने पर यह धनुष तुम्हारी स्वतंत्रता को कभी भी सीमित नहीं करेगा और तुम्हें वापस जापान भी जाने देगा। हालाँकि आपको भविष्य में मेरे आदेशों का पालन करना होगा। सपने देखते रहो, कुवाको ने ठंडे स्वर में उत्तर दिया। धनुष ने उदासीनता से कहा, मैं आपसे व्यर्थ में अपने अधीनस्थ होने के लिए नहीं कह रहा हूँ, मैं आपको लाभ दूँगा। लाभ कुछ ऐसा है जिसकी अनगिनत लोग कभी सपने में भी कल्पना नहीं कर सकते हैं।
कुवाको ने अपना सिर हिलाया, मुझे किसी चीज की कमी नहीं है। मुझे खरीदने के बारे में सोचना छोड़ दो। धनुष ने अपने आसपास के अन्य लोगों को इशारा किया और वे तुरंत तितर बितर हो गए। उसके बाद केवल कुवाको और वह थे। धनुष ने फिर धीरे से पूछा, आप मेरी ताकत के बारे में क्या सोचते हैं? कुवाको की शिष्या सिकुड़ गई जैसे ही उसने सिर हिलाया, तुम बहुत मजबूत हो। शायद मेरे स्कूल मास्टर भी तुमसे ज्यादा ताकतवर नहीं होंगे। यदि आप मेरे अधीन हो जाते हैं तो मैं आपकी ताकत को बहुत बढ़ा सकता हूं। मैं गारंटी देता हूं कि अगर आप ज्यादा से ज्यादा तीन साल तक मेरी पद्धति के अनुसार अभ्यास करते हैं तो आपकी ताकत दस गुना बढ़ जाएगी, धनुष ने कहा। हम कुवाको ने उपहास किया, क्या तुम्हारी शक्ति मुझसे दस गुना अधिक शक्तिशाली है? असंभव। आपको गलतफहमी हुई है। मेरी क्षमता सिर्फ सीधे मारने तक ही सीमित नहीं है। यदि आप इतनी तेजी से नहीं आए और मुझे एक अच्छी संरचना की व्यवस्था करने के लिए पर्याप्त समय दिया तो मैं यह कहने की हिम्मत कर सकता हूं कि मैं आधे मिनट के भीतर आपके सभी 40 से अधिक लोगों का सफाया कर सकता हूं। आप गठन सरणियों के बारे में जानते हैं? कुवाको सदमे से अभिभूत थी क्योंकि उसने एक चकित अभिव्यक्ति के साथ पूछा। मैं बहुत सी चीजें जानता हूं, गठन सरणी उनमें से केवल एक है। मैं आपको फिर से पेश करूंगा। यदि आप पूरी तरह से मेरे प्रति अपनी निष्ठा की प्रतिज्ञा कर सकते हैं तो मैं गुप्त रूप से आपकी सहायता कर सकता हूं, इसलिए आपके लिए यामामोटो कबीले का प्रमुख बनने के साथ साथ North Star One Blade School का स्कूल मास्टर बनना आसान हो जाएगा। मैं जापान में सबसे शक्तिशाली ताकत बनने के लिए इन दो शक्तियों को विकसित करने में आपकी मदद भी कर सकता हूं। कुवाको ने धनुष को देखा और गहरे स्वर में पूछा, आखिर में तुम कौन हो? यदि आप मेरी पहचान जानना चाहते हैं तो आपको मेरी शर्तों से सहमत होना होगा। आपके वापस जाने के बाद आप धीरे धीरे मेरे बारे में जांच पड़ताल कर सकते हैं, लेकिन आधार यह है कि आप जीवित हैं और वापस जाने में सक्षम हैं, धनुष ने उदासीनता से कहा। ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे मैं आप पर विश्वास कर सकूं, कुवाको ने सिर हिलाते हुए कहा। धनुष ने कुवाको की ओर इशारा करते हुए कहा, क्या आपको लगता है कि मुझे आपसे झूठ बोलने की जरूरत है? कुवाको चुप था। उसे एक शक्तिशाली विशेषज्ञ के सामने खुद को समर्पित करने में कोई आपत्ति नहीं थी, लेकिन उसे हमेशा लगता था कि अगर उसने अभी फैसला किया है तो यह बहुत जल्दबाजी और लापरवाही होगी। आधे मिनट तक सोचने के बाद उसने फिर धीरे से पूछा, क्या आप मेरे जाने के बाद आज की शपथ को धोखा देने से नहीं डरते? मैं क्यों? आप इसका उल्लंघन करने की हिम्मत नहीं करेंगे, धनुष ने मुस्कराते हुए जवाब दिया। कहां से आया तुम्हारा यह आत्मविश्वास? कुवाको ने उपहास के साथ उत्तर दिया। धनुष ने उदासीनता से कहा, जब तक आप मेरे कहे अनुसार करते हैं, मैं गारंटी देता हूं कि आप इस पर विश्वास करेंगे। क्या करना है? कुवाको से पूछा। धनुष ने उसकी हथेली पकड़ ली और खूनी निशान बनाने के लिए मित्सुबिशी सेना के चाकू का इस्तेमाल किया। फिर उसने अपनी उंगली भी काट ली और अपने खून की एक बूंद उसकी हथेली पर गिरा दी। उन्होंने फिर गहरे स्वर में कहा, अस्वीकार मत करो। चुप रहो और हिलो मत। उस अनुभूति को प्राप्त करें जो आपके शरीर में प्रवेश करेगी, आपको बाद में मिलने वाले लाभों का पता चलेगा। कुवाको सहज रूप से इसे अस्वीकार करना चाहती थी, फिर भी धनुष की बातें सुनकर उसने सोचा कि धनुष उसका घोटाला करने वाला है।
यह जानने के लिए कि धनुष क्या करेगा, उसने फिर धीरे धीरे आराम किया। धनुष की अंगुली ने कुवाको की हथेली पर लगे घाव को दबा दिया। उसके मन के नियंत्रण के साथ उसकी हथेली पर रक्त की बूंद धीरे धीरे उसके शरीर में रिसती रही और धीरे धीरे उसकी रक्त वाहिकाओं के माध्यम से चली गई और उसके हृदय के अंदर समा गई। Soul ruling spell. धनुष की उंगलियों ने कुवाको की हथेली पर निशानों की एक श्रृंखला को चुभोया क्योंकि उसने कुवाको की हथेली पर अपनी उंगली की नोक पर तारा बल संघनन को थपथपाया, उसे उसके रक्त वाहिकाओं के साथ उसके हृदय में प्रवाहित करने के लिए नियंत्रित किया, उसके हृदय में प्रवेश किया और उसकी एक बूंद के साथ विलय कर दिया। उसमें रक्त। बूम। वर्तमान में कुवाको को लगा कि उसके सामने केवल अंधेरा ही अंधेरा है। मुंह से खून निकलते ही एक मीठा स्वाद उसके गले में घुस गया। अगर धनुष इससे बचने के लिए एक तरफ नहीं हटता तो उसके शरीर पर खून के छींटे पड़ जाते। धनुष चुपके से जोर से हांफने लगा। सोल रूलिंग स्पेल की आवश्यकता अत्यंत कठोर थी। यदि दूसरे पक्ष के पास इसे पीछे हटाने का विचार होता तो वह अपने वर्तमान खेती के आधार के साथ ऐसा करने में असमर्थ होता। सौभाग्य से कुवाको ने इसे पीछे नहीं हटाया और अपने दिमाग को पूरी तरह से शांत कर लिया। अंधेरे में खड़े होकर वह पहले से ही कुवाको के शरीर की स्थिति को महसूस कर पा रहा था। उसे यकीन था कि अगर वह चाहता है कि वह मर जाए तो वह चाहे तो उसका दिल फोड़ सकता है। वायु, तुमने मेरे साथ क्या किया? कुवाको ने अपने मुंह के कोने पर लगे खून को मिटा दिया, धनुष को भौचक्का भाव से देखा। धनुष ने उदासीनता से कहा, यह आत्मा पर शासन करने वाला मंत्र है। यह आपके जीवन पर राज करता है। यदि आप मेरे आदेशों और इरादों के साथ विश्वासघात करने का साहस करते हैं, जब तक मैं यह करूंगा, आपका दिल फट जाएगा और आप सीधे एक दुखद मौत मरेंगे। क्या? उसे यह भी महसूस हो रहा था कि उसकी जीवन शक्ति दूसरे द्वारा नियंत्रित की जा रही है। उसे अब एहसास हुआ कि वह अपने शरीर के अंदर की स्थिति को भी देख सकती है। वह अपने दिल के ऊपर खूनी पुरातन दौड़ भी देख सकती थी जो उसके दिल की तुलना में अधिक उज्ज्वल और रंगीन थी। मेरा शरीर। कुवाको ने धीरे धीरे अपने शरीर की असामान्यता और असामान्यता को महसूस किया। यद्यपि वह वर्तमान में हिलडुल नहीं सकती थी, फिर भी उसे स्पष्ट अनुभव हो रहा था कि रक्त में से कोई अद्भुत और रहस्यमयी शक्ति फूट रही है। झिलमिलाती चमक की एक परत धीरे धीरे रक्त वाहिकाओं से बाहर निकली और उसके आंतरिक अंगों में एकीकृत हो गई, उसकी मांसपेशियों और टेंडन में जुड़ गई, अंत में हड्डियों में बस गई। उसका संविधान मजबूत हो रहा था। धनुष ने उदासीनता से कहा, अब आप इसे महसूस कर सकते हैं? जैसा मैंने तुमसे कहा था, यदि तुम मेरे अधीन हो जाओगे तो मैं तुम्हें लाभ दूंगा। इसी तरह आपको बाद में जो लाभ हो सकते हैं वे इनसे कहीं अधिक हैं। शपथ लें और मेरे प्रति अपनी निष्ठा की प्रतिज्ञा करें और मैं आपको एक साधना तकनीक सिखाऊंगा। बाद में यदि आप लगन से साधना करते हैं तो आपकी शक्ति निश्चित रूप से तीन वर्षों के भीतर दस गुना से अधिक बढ़ जाएगी। कुवाको ने उसकी लार को सख्त निगल लिया। उसने धनुष को देखा और पूछा, क्या तुम एक जादूगर हो और तुमने मुझ पर काला जादू किया है?
एक जादूगर धनुष ने तिरस्कारपूर्ण भाव से उत्तर दिया और जारी रखा, जो लोग खुद को तांत्रिक कहते हैं, वे तुच्छ ठगों के अलावा और कुछ नहीं हैं। यदि मैं कुछ और वर्षों तक साधना करना जारी रखता हूँ तो मेरी साधना में काफी सफलता मिलेगी, यहाँ तक कि पृथ्वी पर सबसे शक्तिशाली जादूगर भी मेरी उंगली की नोक से अधिक नहीं होगा। कुवाको का दिल तेजी से धड़का और धड़क उठा। उसने अपने दांत भींचे और फिर भारी स्वर में कहा, कृपया मुझे चलने की मेरी क्षमता वापस दे दो। धनुष ने कुवाको के प्रतिबिंब बिंदुओं पर से मुहरों को हटाने के लिए अपना हाथ बढ़ाया और अपना पहरा भी नहीं लगाया, क्योंकि उसे विश्वास नहीं था कि कुवाको ने उसके खिलाफ इस तेजी से आगे बढ़ने का सोचा। कुवाको ने अपने शरीर को ऊपर नीचे किया। उसके बाद वह फिर धनुष के सामने अपनी बाईं छाती के ऊपर अपनी दाहिनी मुट्ठी के साथ झुकी, जबकि उसके बाएं हाथ ने एक विशेष हाथ की मुहर बनाई और कसम खाई, मैं कुवाको यामामोटो मेरे सामने आदमी की सेवा करने की शपथ लेती हूँ। मेरे गुरु के रूप में आज से शुरू हो रहा है। उसका आदेश मेरी इच्छा है और मैं उसे कभी धोखा नहीं दूंगा। अगर मैं इस व्रत का उल्लंघन करता तो मुझे हमेशा के लिए हजारों ठंडे तालों में कैद कर दिया जाता। कुवाको की शपथ को अंत तक देखकर धनुष ने फिर शांति से कहा, उठो। कुवाको ने खड़े होकर पूछा, मास्टर, क्या आप वास्तव में मुझे मजबूत बनाने में सक्षम हैं? यदि भविष्य में मेरे मामलों को संभालने का आपका तरीका और आपका प्रदर्शन मुझे प्रसन्न करता है तो मैं आपको उस हद तक बहुत शक्तिशाली बना दूंगा जिसके बारे में आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। मेरी काबिलियत पर शक मत करो और न ही मेरी बातों पर शक करो। मैं इसे अभी पूरा करने में असमर्थ हो सकता हूँ, लेकिन आप बाद में खुद देखेंगे, धनुष ने कहा। कुवाको ने सिर हिलाया और अचानक पूछा, मास्टर, आप? धनुष ने उसे टोका और गहरे स्वर में बोला, मुझे मास्टर मत कहो, बस मुझे बॉस कहो। समझा, कुवाको ने तुरंत उत्तर दिया। ठीक है, अब मुझे बताओ कि तुम क्या कहना चाहते थे, धनुष ने कहा। कुवाको ने पूछा, बॉस, क्या आप उन पांचों पर नियंत्रण कलाओं का भी उपयोग कर सकते हैं? मुझे लगता है कि उन्होंने भी हमारी बातचीत की सामग्री सुनी है। मुझे डर लग रहा है। मैं उन्हें मार डालूंगा, धनुष ने कहा। अपना सिर हिलाते हुए कुवाको ने कहा, वे विशेषज्ञ हैं जिनका मेरे स्कूल ने बड़ी मेहनत से पालन पोषण किया है। अगर वे मारे गए तो यह अफसोस की बात होगी। यदि आप उन्हें नियंत्रित कर सकते हैं और बाद में उन्हें मेरी आज्ञाओं का पालन करने देंगे तो मुझे अधीनस्थों पर भरोसा होगा। धनुष ने अपना सिर हिलाया, हो सकता है कि वे तुम्हारी नजरों के विशेषज्ञ हों, लेकिन मेरे लिए वे सिर्फ कचरा हैं। वे इस लायक नहीं हैं कि उन्हें नियंत्रित करने के लिए मेरी मानसिक शक्ति का उपयोग किया जाए। हालांकि मैं आपको अपना सोल रूलिंग मंत्र प्रदान करूंगा ताकि आप इसे उन पर डाल सकें। मैं इसे सीख सकता हूं, कुवाको ने जल्दी से पूछा। आप इसे अभी के लिए नहीं सीख सकते हैं, लेकिन जब आप खेती करते हैं और अपने शरीर के अंदर आंतरिक क्यूई रखते हैं और फिर इसे ट्रू एसेंस में बदल देते हैं, तो आप इस सोल रूलिंग स्पेल को पूरी तरह से कास्ट कर सकते हैं।
ठीक है, अब मैं आपको खेती की तकनीक बताऊंगा, धनुष ने उत्तर दिया। ऐसा कहने के बाद धनुष ने मनमाने ढंग से कुवाको को अमर दुनिया से एक बहुत ही साधारण अमर साधना तकनीक का एक सेट सिखाया। दो घंटे बाद कुवाको इसे पूरी तरह से समझने में सक्षम हो गया था। वह अपने पहले प्रयास में ट्रू क्यूई को ट्रू एसेंस में बदलने में भी सक्षम थी। हालांकि ट्रू क्यूई की मात्रा जो उसने परिवर्तित की वह एक परसेंट से कम थी, उसने स्पष्ट रूप से खुद को मजबूत महसूस किया। आपकी योग्यता काफी अच्छी है और आप अभी भी युवा हैं। यदि आप अच्छी तरह से साधना करते हैं तो आपको भविष्य में असीमित उपलब्धियां प्राप्त होंगी, धनुष ने शांति से कहा। कुवाको की आंखों में एक सुखद आश्चर्य अभिव्यक्ति झलकी। भले ही वह अचानक धनुष की अधीनता बनने से थोड़ी असहज थी, लेकिन उसने जो लाभ प्राप्त किए उसने उसके दिल के अंदर की असहजता को संतुलित कर दिया। बहुत बहुत धन्यवाद बॉस। धनुष ने अपना हाथ हिलाया और यह कहते हुए उसे आत्मा शासन मंत्र भी दिया। इस बार चीन आने का आपका क्या उद्देश्य था? क्या यह युआन झेंगक्सुआन से वैज्ञानिक और तकनीकी जानकारी लूटने के लिए था? कुवाको ने सिर हिलाया। हाल ही में युआन झेंगक्सुआन की प्रयोगशाला ने एक जैव रासायनिक जीवाणु विकसित किया है। यदि इन जैव रासायनिक जीवाणुओं को हथियार के रूप में उपयोग किया जाता है तो इसका बहुत शक्तिशाली प्रभाव होगा। कुछ साल पहले उनकी प्रयोगशाला के एक प्रोफेसर को एक अमेरिकी हथियार कारोबारी ने खरीदा था, जिसकी जानकारी उन्हें मिली थी। बाद में दुनिया के अलग अलग देशों की कई ताकतों को भी इस खबर का पता चला। इसलिए हम युआन झेंगक्सुआन से जैव रासायनिक जीवाणु के बारे में मुख्य डेटा और जानकारी प्राप्त करने के प्रयास में चीन आए। धनुष तुरंत समझ गए, ठीक है, मैं समझ गया। अब जाओ और उन निंजाओं को वश में करो, फिर उन्हें ले जाओ और चीन छोड़ दो। जहां तक बायोकेमिकल बैक्टीरिया को लूटने के साथ साथ इसके शोध और विकास को हथियारों में बदलने की बात है, तो इससे दूर रहें और भविष्य में फिर से इस व्यवसाय में भाग न लें। इसके अलावा यदि आप वापस जाने के बाद किसी भी समस्या का सामना करते हैं तो जितनी जल्दी हो सके मुझसे संपर्क करें। अगर मैं आपकी मदद कर सकता हूं तो मैं आपकी मदद के लिए कुछ लोगों को भेजूंगा। समझा? कुवाको सिर हिलाया। धनुष के निर्देश के तहत कुवाको द्वारा पांच निंजाओं को कारखाने में ले जाया गया। धनुष फिर कारखाने के बाहर खड़ा हो गया और उसने देखा कि युआन झेंगक्सुआन हड़बड़ी में उसकी ओर दौड़ रही है। धनुष, मुझे यहाँ की स्थिति के बारे में पहले ही पता चल गया था। धन्यवाद, मैं वास्तव में आभारी हूँ। अगर यह आपके लिए नहीं होता तो मुझे डर है कि लिटिल लिंग और मैं मर गए होते, और शायद यहाँ तक कि यहाँ तक कि मेरी कंपनी के मूल डेटा और जानकारी को भी उनके द्वारा जब्त कर लिया गया होगा, युआन झेंगक्सुआन ने अपने पूरे चेहरे पर आभार व्यक्त करते हुए कहा। धनुष ने अपना हाथ हिलाया और कहा, ठीक है, मुझे यही करना चाहिए। वास्तव में मैं वही हूं जिसने यहाँ गलती की है, अगर मुझे कहना चाहिए। मैंने आपसे मुख्य जानकारी देने का वादा किया था, लेकिन चूंकि मैं कई चीजों में व्यस्त था, इसलिए मैं इसके बारे में भूल गया। मैंने अभी तक अपना वादा पूरा नहीं किया है।
जैसा कि युआन झेंगक्सुआन ने सुना, वह तुरंत हंस पड़ा, यह ठीक है। जब तक इस मूल जानकारी को संरक्षित किया जा सकता है, मुझे राहत महसूस होती है। मैंने भी इस घटना के बाद अपना मन बना लिया है। भले ही मुझे पैसा नहीं मिल रहा है, फिर भी मैं प्रयोग को पूरी तरह समाप्त कर दूंगा। मैं उन सभी अनुसंधान सामग्रियों को सीधे बेचूंगा जिनका उपयोग सेना को हथियार के रूप में किया जा सकता है, और मैं अपने व्यवसाय को दूसरे क्षेत्रों में बदल दूंगा। धनुष ने आंखें मूंद लीं और पूछा, अंकल युआन, क्या मैं आपसे पूछ सकता हूं कि आपकी प्रयोगशाला में विकसित यह जैव रासायनिक बैक्टीरिया कितने में बिक सकता है? युआन झेंगक्सुआन एक पल के लिए खाली देखती रही। उसका चेहरा तुरंत बदल गया और पूछा, आप कैसे जानते हैं कि यह एक जैव रासायनिक जीवाणु है? धनुष ने कारखाने की इमारत की ओर इशारा करते हुए कहा, वह महिला अब मेरी अधीनस्थ है। युआन झेंगक्सुआन को अचानक एहसास हुआ। जब उसने कहा, उसके चेहरे पर एक मजबूर और कड़वी मुस्कान तैर गई, यह वास्तव में बहुत अधिक मूल्य का नहीं है, यह लगभग एक बिलियन अमरीकी डॉलर होना चाहिए। धनुष का चेहरा थोड़ा बदल गया। उसने फिर सिर हिलाया और कहा, ठीक है, यह वास्तव में बहुत मूल्यवान है। ठीक है। मैंने वह सब कुछ किया है जो मैं कर सकता था, इसलिए मैं संपार्श्विक और परिणाम आप पर छोड़ दूंगा। युआन झेंगक्सुआन ने सिर हिलाया, मेरे आदमियों ने पहले ही शवों को श्मशान घाट भेज दिया है, मेरा वहां संपर्क है। मैं कुछ लोगों को इस जगह की सफाई के लिए भी बुलाऊंगा। संक्षेप में, हालांकि मैं आपका एक बड़ा एहसानमंद हूं, मैं इसे अपने दिल में धारण करूंगा। अगर आपको भविष्य में किसी चीज की जरूरत हो तो बेझिझक मुझे फोन कर सकते हैं। धनुष ने धीरे से सिर हिलाया। कुछ याद करते ही अचानक उसका चेहरा थोड़ा बदल गया। फिर उन्होंने तुरंत एक मुस्कान बिखेर दी और कहा, अंकल युआन, अब जब मुझे याद आया तो मेरे पास एक मामला है जिसमें आपकी मदद की जरूरत है। हैरान युआन झेंगक्सुआन ने पूछा, यह क्या है? क्या आप परिवहन ब्यूरो अंकल युआन में किसी को जानते हैं? धनुष ने पूछा। मैं करता हूं। परिवहन ब्यूरो के प्रमुख मेरे दोस्त हैं। ट्रैफिक पुलिस डिवीजन में मेरे कुछ संपर्क भी हैं, युआन झेंगक्सुआन ने कहा। धनुष ने अनिच्छा से कहा, जब मुझे आपका फोन आया तो मैं अपने पैतृक घर किंगे काउंटी में था, क्योंकि मैंने पहले यहां दौड़ने की कोशिश की थी और जितनी तेजी से मैं कर सकता था मैं यहां सभी तरह से गति कर रहा था और मुझे बस अपना ड्राइवर लाइसेंस मिल गया। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि मैं वास्तव में बहुत तेज गति से दौड़ रहा था। यहां तक कि अगर मैं 200 किलोमीटर प्रति घंटा तक नहीं पहुंचा तो यह उससे दूर नहीं होना चाहिए। इसलिए परेशानी से बचने के लिए मैंने अपना लैंड रोवर एक दूरस्थ शहरी क्षेत्र में पार्क किया। युआन झेंगक्सुआन में गर्मजोशी भरी हुई थी। वह जोर से हंसा, धनुष, यह तो मामूली सी बात है, इसे मेरे ऊपर छोड़ दो। मैं गारंटी देता हूं कि बाद में जब आप अपनी कार चला रहे होंगे तो कुछ भी आपको फंसाएगा नहीं। मुझे पता बताओ और मैं कल किसी को कार लेने और तुम्हें भेजने के लिए भेजूंगा।
जैसे ही धनुष ने अपना धन्यवाद कहा, उसने युआन चुलिंग की ओर देखा, जो युआन झेंगक्सुआन की तरफ कुछ अचंभे में था। उसने धीरे से अपनी छाती पर मुक्का मारा और हंसा, यह कैसा रहा? क्या आप बेकार डरे हुए थे? तुमने सोचा नहीं था कि मैं अकेले ही दुश्मनों को मार डालूंगा, क्या तुमने? युआन चुलिंग वापस अपने होश में आया। उसकी आंखों में छिपी जटिल अभिव्यक्ति धीरे धीरे गायब हो गई क्योंकि उसके बाद उसकी जगह प्रशंसा और पूजा ने ले ली जब उसने धनुष को देखा और चिल्लाया, सबसे बड़े भाई, आपको मुझे अपना कुंफू सिखाना होगा। मुझे आपके जैसा अच्छा और शक्तिशाली होना चाहिए। धनुष अनैच्छिक रूप से हंसा, यदि आप कड़वाहट और दर्द को निगल सकते हैं तो मैं आपको दूसरों को सिखाने दे सकता हूं, लेकिन ऐसा लगता है कि आपको कॉलेज जाना चाहिए। तो बस अपने कॉलेज जीवन का अच्छी तरह से आनंद लें। युआन चुलिंग ने अपना सिर हिलाया, भले ही मैं कॉलेज जाता हूं, फिर भी मैं मार्शल आर्ट का अभ्यास कर सकता हूं। तो चलिए जल्दी से इसका फैसला करते हैं। मैं बाद में मार्शल आर्ट का अभ्यास करने के लिए आपके पीछे आता रहूंगा। धनुष मंदमंद मुस्कराए, इसमें कोई समस्या नहीं है। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको मार्शल आर्ट सिखाऊं, आपको रोज सुबह पांच बजकर तीस मिनट बजे उठना होगा, एक घंटे स्क्वाट करना होगा और दस किलोमीटर दौड़ना होगा। फिर शाम को भी दस किलोमीटर दौड़ना है। अगर तुम पहली सितंबर तक बने रह सकते हो तो मैं तुम्हें मार्शल आर्ट सिखाऊंगा। वास्तव में युआन चुलिंग की लड़ाई की भावना बढ़ गई। धनुष ने अपने गोल पेट को देखा और अनायास ही हंस पड़े और कहा, असली। इसके तुरंत बाद वह युआन झेंगक सुआन की ओर मुड़ा और कहा, अंकल युआन, मुझे इसके परिणाम से निपटने के लिए आपको परेशान करना होगा। हम पहले निकलेंगे। अगर आपको किसी चीज की जरूरत हो तो कृपया मुझसे संपर्क करें। ठीक है, युआन झेंगक सुआन ने सिर हिलाया। धनुष ने कुवाको यामामोटो को विदाई नहीं दी। इसके बजाय वह झोंग टिएकुई और वुल्फ हेड के साथ निकल गया। कुल मिलाकर बत्तीस लोग जल्दी से परित्यक्त कारखाने को छोड़कर चले गए। चूंकि वुल्फ हेड और अन्य ग्यारह सेवानिवृत्त विशेष बलों ने उसका अनुसरण करने का वादा किया था, इसलिए उसने उन्हें अपने तरीके से जाने दिया। और जब उन्होंने अपना परीक्षण पूरा कर लिया था, धनुष सोच रहा था कि उनके साथ क्या किया जाए। अचानक उसके सिर के अंदर एक योजना के रूप में उसका रंग टिमटिमा गया। वुल्फ हेड, तुम लोगों ने इस बार अच्छा काम किया। यह कहा जा सकता है कि आपको मेरी पहचान मिली। तो मैं आपको पहले कुछ दिन आज़ादी से स्टार सिटी में बिताने दूंगा। जब तक मैं यहाँ कुछ मुद्दों को संभालता हूँ, तब तक वहां प्रतीक्षा करें और फिर मैं आपको उस द्वीप पर ले जाऊंगा जिसे मैंने प्रशांत महासागर में खरीदा था। उसके बाद तुम वहीं रहोगे, धनुष ने धीरे से कहा। वुल्फ हेड सहित बारह आदमियों ने एक दूसरे को देखा और एक साथ सिर हिलाया। फिर धनुष ने मुस्कुराते हुए झोंग टीकुई की ओर देखा, आज रात आप सभी ने अच्छा काम किया है, मैंने आपकी क्षमताओं को देखा। ठीक है, यह इस मामले के लिए सब कुछ समाप्त कर देगा। आप सभी को बर्खास्त कर दिया गया है। समझा? यह सुबह चार बजे था। धनुष साउथ गेट टाउन लौट आया। वह रातों रात स्टार सिटी वापस आ गया और उसने यह बात अपनी मां को नहीं बताई। इसलिए उन्होंने फिलहाल किन्हे काउंटी में वापस नहीं जाने का फैसला किया। वहां के मामलों को लगभग हल किया जाना चाहिए और वह जिंगमेन द्वीप जाने से पहले स्टार सिटी में कुछ मुद्दों को संभालना चाहता था और फिर अपने द्वारा खरीदे गए द्वीप को देखने के लिए भागा। विला की दूसरी मंजिल पर धनुष ने धीरे से गु यिन के कमरे का दरवाजा खोला।
जैसे ही उसने उसे अंदर गहरी नींद में सोते देखा, उसने संतोष से सिर हिलाया। वह फिर अपने कमरे में चला गया, उसके दरवाजे को धक्का दिया और रोशनी को सुविधाजनक रूप से चालू कर दिया। हो? धनुष का चेहरा जम गया था क्योंकि उसकी आँखों में एक सुस्त अभिव्यक्ति भर गई थी। उसके बिस्तर पर एक औरत अपने शानदार बदन पर सिर्फ़ अंडरवियर पहने लेटी थी। महिला की स्लीपिंग पोजीशन बेहद आकर्षक थी। मनमोहक और मोहक वाइब्स के साथ नाजुक और उत्कृष्ट आकृतियाँ। अपने पूर्ण आत्मनियंत्रण के बावजूद धनुष इस क्षण अपनी कल्पना को उड़ान दिए बिना नहीं रह सका। नीचे बहुत सारे कमरे हैं और कांगजिया वास्तव में मेरे कमरे में सो रही है। यह महिला, क्या ऐसा हो सकता है कि उसे डर न हो कि मैं अचानक वापस आ जाऊँ और फिर उसके साथ कुछ अनहोनी कर दूँ? धनुष ने अपना सिर हिलाया और लाइट बंद करने वाला था, गेस्ट रूम में जा रहा था। लेकिन बिस्तर पर कांगजिया अचानक चली गई और उसने अपनी आँखें खोली। कौन है भाई? अच्छी सतर्कता रखने वाली कांगजिया ने अचानक अपने शरीर को ढकने के लिए ठंडी गर्मियों की रजाई पकड़ ली और फिर बिस्तर से कूद गई। कंगजिया की प्रतिक्रिया को देखते हुए धनुष असमंजस में था कि रोऊं या हंसूं। कांगजिया की आँखों में सतर्कता ऐसी थी जैसे वह किसी विकृत को देख रही हो। क्या आप जाग गए हैं? स्पष्ट रूप से देखने के बाद कि यह धनुष था, तभी कंगजिया की सतर्कता धीरे धीरे गायब हो गई। उसकी जगह एक अजीब और शर्मनाक अभिव्यक्ति ने ले ली, जिससे वह शर्मा गई। बी बॉस, तुम तुम वापस आ गए। धनुष ने हँसते हुए कहा, हाँ, मैं अभी वापस आया हूँ और आराम करना चाहता हूँ, लेकिन मैंने इसकी उम्मीद नहीं की थी। कामजिया के चेहरे पर शर्मिंदगी का भाव गहराता जा रहा था। वह जानती थी कि धनुष क्या कहेगा। हालाँकि वह यहाँ अपने कमरे में थी। कल रात गुलियन के साथ सोने के बाद धनुष के कमरे में जाने के लिए उसके मन में अचानक से इच्छा हुई। वह केवल थोड़ी देर के लिए उसके कमरे में खेलने का इरादा रखती थी क्योंकि बाद में उसे नींद आ गई और वह वहीं सो गई। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि उसने खुद को रजाई से ढके बिना केवल अंडरवियर पहना था। क्या इसका मतलब यह नहीं था कि वह पहले से ही लगभग सब कुछ देख चुका था? उसके हाव भाव को देखकर धनुष केवल मुस्कुराया, ठीक है। चूँकि तुम मेरे कमरे में सोने में अधिक सहज महसूस करते हो, आज रात यहाँ सो जाओ। मैं अतिथि कक्ष में सो जाऊँगा। इतना कहकर वह जाने के लिए मुड़ा। कांगजिया एक पल के लिए हैरान रह गई और तुरंत चिल्लाई, बॉस, मैं अतिथि कक्ष में वापस आ जाऊँगी। या तुम तुम यहाँ आराम करो। वह तुरंत बिस्तर से भागी, अपनी चप्पलें रखीं और दरवाजे की ओर तेज़ी से दौड़ी। फिर भी जब वह दरवाजे की ओर दौड़ी, तभी उसे पता चला कि उसने भी धनुष के कमरे में अपने शरीर को ढकने वाली पतली रजाई फेंक दी थी। वह कंबल वापस लेना चाहती थी, लेकिन क्योंकि उसने केवल अंडरवियर पहन रखा था, एक पल के लिए उसका आमतौर पर स्मार्ट और बुद्धिमान स्वयं अप्रत्याशित रूप से पूरी तरह से नुकसान में फंस गया था, शर्मिंदा था। धनुष ने सिर हिलाते हुए मुस्कुराते हुए कहा, बस यहीं सो जाओ। अपने शयन कक्ष को छोड़कर धनुष ने अतिथि कक्षों में से एक को चुना। उसके कपड़ों पर खून के धब्बे थे और हालाँकि यह बहुत स्पष्ट नहीं था, फिर भी वह उसे और नहीं पहन सकता था। बाथरूम में जाकर नहाने के बाद अचानक उसे एहसास हुआ कि वह अंडरवियर चेंज करके नहीं आया है।
किसी अन्य विकल्प के बिना वह नग्न अवस्था में कमरे से बाहर चला गया, बिस्तर पर बैठ गया और खुद को कंबल से ढक लिया और फिर बिस्तर पर आधा झुककर कांगजिया का नंबर डायल किया। हाँ बॉस। दूसरी मंजिल पर मास्टर बेडरूम में कांगजिया ने पजामा पहन रखा था क्योंकि वह बिस्तर पर बैठी थी, उसकी कल्पना जंगली चल रही थी। जैसे ही उसने अपना मोबाइल बजता सुना, उसने उसे ले लिया और देखा कि यह धनुष का फोन था। उसके चेहरे पर हल्की सी लालिमा छा गई, लेकिन फिर भी उसने जल्दी से इसका जवाब दिया। अरे, मैं साफ अंडरवियर और कपड़े लाना भूल गया। क्या आप उन्हें भेज सकते हैं? मैं पहली मंजिल पर हूं, धनुष ने कहा। ठीक है, कांगजिया ने जवाब दिया। दो मिनट बाद उसने अतिथि कक्ष का दरवाजा खटखटाया और धनुष की आवाज सुनी, उसे अंदर जाने दिया। उसने सावधानी से दरवाजा खोला और बिस्तर सिर की स्थिति में बैठे धनुष के नग्न ऊपरी शरीर को देखा। उसके चेहरे पर हल्की सी लाली के साथ उसने कहा, बॉस, आपके कपड़े। धनुष ने बिस्तर के अंत की ओर इशारा किया और कहा, उन्हें वहां रखो। कांगजिया ने जल्दी से कपड़े बिस्तर के सिरे पर रख दिए, लेकिन उसके दिमाग में एक अजीब सा विचार कौंध गया। जाहिर है कि उसने अभी अभी नहाना खत्म किया था और अभी उसे कपड़े और अंडरवियर बदलने बाकी थे। फिर वह अब बिल्कुल नंगा है। धनुष का नग्न रूप कंगजिया के दिमाग में अनायास ही आ गया। एक पल के लिए उसका चेहरा गर्म हो गया, शर्मा गया, मानो सूर्यास्त की चमक उसके चेहरे पर रेंग रही हो। कंगजिया के चेहरे पर चकित अभिव्यक्ति को देखते हुए धनुष ने चुपके से अंदर आह भरी। फिलहाल कांगजिया उन्हें विशेष रूप से आकर्षक लग रही थी। आखिरकार उसका पतला पजामा मूल रूप से उसके संपूर्ण नाजुक शरीर को ढकने में असमर्थ था। यहां तक कि तेज रोशनी में उसके अंडरवियर का रंग भी साफ देखा जा सकता था। वह एक दुष्ट और विकृत आदमी नहीं था, फिर भी उसका शरीर जवान था और वह अपनी जवानी के चरम पर था। आवेग में पड़ना बहुत आसान था। हालांकि वह कंगजिया को कोई जिम्मेदारी नहीं दे सकता था, इसलिए उसे खुद पर संयम रखना चाहिए। क्या कुछ और है? दस सेकंड से ज्यादा चुप रहने के बाद धनुष ने धीरे से पूछा। हो कांगजिया अपने सही दिमाग में वापस आ गई। उसने शर्मीले भाव से अपना सिर हिलाया। उसकी आंखों में घबराहट थी क्योंकि उसने जवाब दिया, ओह नहीं, कुछ नहीं, मैं ठीक हूं। धनुष ने हंसते हुए कहा, कुछ नहीं है तो वापस जाकर आराम करो। भोर जल्द ही आएगी और यदि आप अच्छी नींद नहीं लेंगे तो आप कल काम में उत्साहित नहीं होंगे। काम? जैसे ही उसने धनुष को इस शब्द का जिक्र करते हुए सुना, उसका दिल मानो ठंडे पानी की बाल्टी से उड़ेल दिया गया था। अचानक एक बुरे मूड ने उसे भर दिया। ऐसा महसूस हुआ कि वह वास्तव में धनुष के लिए पर्याप्त आकर्षक नहीं थी, उसे लुभाने में सक्षम नहीं थी। यदि दूसरे पुरुष उसे अपने शरीर पर केवल पजामे के साथ और अपने बिस्तर पर बैठे हुए देखते तो शायद वे पहले से ही इसे सहन करने में असमर्थ होते, खुद को उस पर फेंक देते। लेकिन धनुष, उसने बस आंखें मूंद लीं। कामजिया के दिल के अंदर गुस्सा तेजी से पनप रहा था क्योंकि वह इसके बारे में सोच रही थी। अचानक उसने धनुष की ओर देखा और पूछा, खैर, क्या मैं वास्तव में तुम्हारे लिए इतनी अनाकर्षक हूँ? बस एक कर्मचारी हूँ जो तुम्हारे लिए पैसे कमा सकती हूँ।
एक पल के लिए धनुष शून्य में देखता रहा। उसकी भावनात्मक बुद्धिमत्ता जितनी कम थी, उसे वास्तव में समझ नहीं आया कि कंग जिया ने अचानक उससे यह सवाल क्यों पूछा। एक क्षण चुप रहने के बाद वह फिर उदासीनता से बोला, किसी भी पुरुष के लिए आप में एक प्रबल आकर्षण और आकर्षण होता है। जहाँ तक मेरी बात है, मैं प्रेम के भाव में नहीं फंसना चाहता। इसलिए मैं आपको कोई ज़िम्मेदारी नहीं दे सकता। इसलिए आपको अपने कर्मचारी के रूप में मानने के अलावा मैं वास्तव में नहीं जानता कि आपको अन्यथा कैसे माना जाए। क्या कहा आपने? धनुष को देखते ही कांगजिया की खूबसूरत आँखें चौड़ी हो गईं। वह, क्या वह वास्तव में उसे केवल अपने कर्मचारियों के रूप में सोचता है? उसके लिए पैसा बनाने का साधन? धनुष ने पूरी गंभीरता के साथ कहा, ज़िम्मेदारी कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो मैं किसी भी महिला को दे सकता हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं प्यार या ऐसे रिश्तों में अस्थिर हूँ, बल्कि मैं भावनाओं से तंग नहीं होना चाहता। मैं मानता हूँ कि आप एक असाधारण, संपूर्ण महिला हैं, फिर भी मैं आपको केवल अपनी अधीनस्थ मान सकता हूँ। धनुष का तर्क सुनकर कांगजिया काफ़ी चिढ़ गई थी। क्रोध और हानि की भावना एक ही समय में उसके हृदय में मिश्रित हो गई, जिससे वह क्रोधित हो गई। धनुष की घूरती आँखों के नीचे उसने अपने दांत पीस लिए, अपना पजामा उतारते हुए उसके सामने खड़ी हो गई और बोली, अगर अगर मैं नहीं चाहती कि तुम्हें मेरे लिए जिम्मेदार ठहराया जाए तो क्या होगा? आप? धनुष पूरी तरह से नुकसान में था, अजीब लग रहा था। ठंडेपन से उसे देखते हुए कांगजिया ने अपने पैर बिस्तर पर उठा लिए और सीधे अपने शरीर पर रजाई खोल दी। जैसे ही उसने धनुष के कठोर नग्न शरीर को देखा, उसकी अभिव्यक्ति एक पल के लिए स्तब्ध रह गई, फिर भी उसने खुद को सीधे उस पर दबा लिया। धनुष का शरीर अकड़ गया। उसने महसूस किया कि कांगजिया के होंठ उसकी छाती को चूम रहे थे और अचानक उसके पेट के नीचे की जगह से गर्मी की धारा बहने लगी। इस तरह के प्रलोभन का सामना करते हुए उसके मन के सभी आदर्शवादी विचार डूब गए क्योंकि उसने खड़े होने और अपने शरीर को उसके शरीर पर दबाने से पहले केवल कुछ सेकंड के लिए सोचा। यह दुखदायक है। कोमल और नाजुक चीखों के साथ बेडरूम अचानक एक आकर्षक और रोमांटिक माहौल में डूब गया। एक घंटे बाद धनुष का पसीना टपकने लगा क्योंकि कंगजिया का शरीर थका हुआ और ताकत से रहित था। धनुष खुद को लाचार महसूस करते थे, फिर भी उन्होंने कर दिखाया। लेकिन उसे इसका मलाल नहीं था। वह उसे कोई ज़िम्मेदारी देने में असमर्थ हो सकता है, लेकिन वह उसे अन्य माध्यमों से प्रायश्चित दे सकता है, जैसे कि उसे पैसे देना या खेती के संसाधन देना। यह तुम्हारा पहली बार है है ना? धनुष ने अचानक पूछा। हम धनुष के नीचे लेटकर कांग शिव ने चुपचाप सिर हिलाया। आपको इसका पछतावा नहीं है? धनुष ने पूछा। कांगजिया का दिल सभी प्रकार की भावनाओं से भर गया था। यह अनुभूति इतनी जटिल थी कि उसके लिए इसका वर्णन करना कठिन था। वह नहीं जानती थी कि धनुष के प्रश्न का उत्तर कैसे दिया जाए। क्या उसे इसका पछतावा था? अगर सच कहा जाए तो उसने किया, थोड़ा। फिर भी चीज़ें पहले ही इस बिंदु पर पहुँच गई थीं और वह केवल वही स्वीकार कर सकती थी जो हुआ था। वह बार बार खुद को दिलासा देती थी कि यह धनुष के साथ केवल वन नाइट स्टैंड था, भोर के बाद कभी कुछ नहीं होता।
धनुष ने अब नहीं पूछा। वह महिलाओं के विचारों और सोचने के तरीके के बारे में कुछ नहीं जानता था। इसके अलावा वह इसकी तह में गंभीरता से नहीं जाना चाहता था। जो किया गया वह पहले ही किया जा चुका था और खेद के बारे में फिर से पूछना अनावश्यक था। कमजिया की अनिच्छा के बावजूद धनुष ने उसे गले लगाया और उसे उठाया, उसे बाथरूम में ले आया। उसने उसके शरीर को साफ किया और फिर उसे वापस बिस्तर पर लिटा दिया। उसे कंबल से ढकने के बाद धनुष ने अपने कपड़े पहने और सीधे कमरे से बाहर चला गया। कमरे के अंदर यह एक घातक शांति से भर गया था। कामजिया अपने दिल की धड़कन सुन सकती थी। जो कुछ हुआ था उसके बाद वह एक सुखद अनुभूति के साथ साथ एक लंबे समय तक चलने वाले दर्द को भी महसूस कर सकती थी। सच्चे अर्थों में एक महिला का पहली बार एक तरह का मंत्रमुग्ध करने वाला अनुभव था, क्योंकि परमानंद की भावना बादलों में ऊंची उड़ान भरने का स्वाद थी। इससे उसका गाल गर्म हो गया। उसका स्वभाव ऐसा लगता है वह पूरी तरह गैर जिम्मेदार नहीं है। जैसे ही वह धीरे धीरे सो गई, उसके दिमाग में कल्पनाएं दौड़ने लगीं। धनुष वापस अपने कमरे में लौट आया। वह तुरंत सोने चला गया। उसके पास एक उत्कृष्ट काया हो सकती है, लेकिन एक घंटे तक लड़ने और बिस्तर पर काम करने के बाद वह अब लगभग इसे सहन नहीं कर सकता था। दोपहर से कुछ पहले धनुष को उसके मोबाइल की रिंगटोन ने जगाया। जैसे ही उसने अपना मोबाइल लिया और उसे देखा तो पाया कि यह उसकी मां का फोन था। उसने फोन उठाया और मुस्कराते उसके साथ एक रिश्तेदार की तरह व्यवहार कर सकता था और फिर एक अच्छा इंसान बन सकता था, भले ही उसे एक बड़ी कीमत चुकानी पड़े, वह तैयार थी। जियांग फेई अपनी दादी के साथ घर पर रहो। कुछ दिन रुको और फिर हम तुम्हारे पिता को देखने के लिए एक साथ स्टार सिटी वापस जाएंगे। ठीक है आंटी, सु जियांग फेई ने जोर से सिर हिलाया। हालांकि उसके चेहरे पर अभी अभी आई मुस्कान के निशान जल्द ही गायब हो गए। एक पल की हिचकिचाहट के बाद उसने धीमी आवाज में कहा, आंटी, अगर मेरी बड़ी बहन यह नहीं सोच सकती है और आपसे और धनुष से नफरत करना जारी रखती है तो कृपया उसे दोष न दें। वह सुलिंगयुन ने आह भरते हुए अपना सिर हिलाया, मैं समझ सकती हूं कि क्या वह मुझसे और धनुष से नफरत करती है। चिंता मत करो, आखिर मैं उसकी आंटी हूं। जब मैं उसे देखूंगा तो उससे अच्छे से बात करूंगा। वह शंघाई के लिए रवाना हुई, सुजियांग फेई ने कहा। वह वहां क्या करेगी? सुलिंगयुन ने हैरान भाव से पूछा। उसने कहा कि वह अपने सहपाठी के साथ रहेगी, नौकरी ढूंढेगी और वहीं बस जाएगी, सुजियांग फेई ने कहा। सुलिंगयुन एक पल के लिए चुप हो गया। फिर उसने सिर हिलाया और धीरे से कहा, तुम्हारी चचेरी बहन भी जल्द ही शंघाई पढ़ने जाएगी। उसके वहां बस जाने के बाद मैं उसे तुम्हारी बहन को खोजने के लिए कहूंगा। सुजियांग फेई ने सिर हिलाया और धीरे से जवाब दिया, धन्यवाद आंटी। कृपया मेरे चचेरे भाई को बताएं कि मैंने वास्तव में पहले बुरा व्यवहार किया था। इस समय धनुष की आवाज फोन के माध्यम से आई, मां, कृपया सेल फोन जियांग फेई को पास करें। जैसा कि सुलिंगयुन ने सुना, उसने जल्दी से अपना मोबाइल सुजियांग फेई को यह कहते हुए सौंप दिया, तुम्हारी चचेरी बहन तुमसे बात करना चाहती है।
सुजियांग फेई के चेहरे पर एक जटिल अभिव्यक्ति प्रकट हुई। उसने फोन लिया लेकिन बात नहीं की। फिर धनुष की आवाज प्रसारित हुई, जियांग फेई, मुझे परवाह नहीं है कि तुम वास्तव में पश्चाताप करने में ईमानदार हो या नकली। याद रखना, अगर तुमने ऐसा कुछ करने की हिम्मत की जिससे मेरी माँ को ठेस पहुंचे, तो मैं तुम्हें इस दुनिया के सबसे दयनीय स्वाद का अनुभव कराऊंगा। लेकिन अगर आप वास्तव में जीवन में एक नया पत्ता बदलने में सक्षम हैं और कृपया हमारे रिश्तेदारों के साथ व्यवहार करें, तो मैं आपके जीवन में तेजी से प्रगति करने का वादा कर सकता हूं। सुजियांग फेई ने कटु स्वर में उत्तर दिया, जीवन में तेजी से प्रगति कर रहे हैं? मुझे डर है कि मैं अपने पिता की तरह तेजी से प्रगति करने के बाद खुद को खो दूंगा। चचेरा भाई धनुष, मैं पहले जो कुछ भी हुआ था उसे मैं लिख दूंगा। आंटी ने मेरे साथ अच्छा व्यवहार किया है, इसलिए मैं उन्हें निराश नहीं होने दूंगा। साथ ही मैं वापस आने के लिए अपना समय निकालूंगा, दादी के साथ रहूंगा और उनकी देखभाल करूंगा। अपने शब्दों को याद रखो, धनुष ने कहा। इतना कहकर धनुष ने सीधे फोन रख दिया। वह ऐसा व्यक्ति नहीं था जो किसी पर अत्यधिक संदेह करता था, फिर भी वह अभी भी सुजियांग फेई पर पूरी तरह से भरोसा नहीं कर सकता था। इसलिए एक पल सोचने के बाद उसने वह नंबर डायल किया जो कुवाको कितामिया ने उसे दिया था। कुवाको कितामिया बोल रहा हूं, क्या मैं पूछ सकता हूं कि यह कौन है? यह मैं हूं। You are boss? हाँ। कुवाको कितामिया का लहजा तुरंत और अधिक सम्मानजनक हो गया क्योंकि उसने पूछा, क्या आपके पास मेरे लिए कोई आदेश है बॉस? क्या आप जापान लौट आए हैं? धनुष ने पूछा। कुवाको कितामिया ने अपना सिर हिलाया और कहा, अभी नहीं बॉस, उनकी चोटें गंभीर हैं। हम अभी भी स्टार सिटी में कहीं हैं। हम दो दिनों में वापस जाने की तैयारी कर रहे हैं। क्या आपके North Star One Blade School में कोई महिला निंजा है जो आपके प्रति वफादार हैं? धनुष ने पूछा। कुवाको कितामिया ने आत्मविश्वास से जवाब दिया, मेरे चार अटेंडेंट हैं जिन्होंने North Star One Blade School से गंभीर प्रशिक्षण स्वीकार किया है, लेकिन मैं इस बार उन्हें अपने साथ नहीं लाया। इसके अलावा जब मैं वापस जाऊंगा तो मैं उन पर आत्मा शासन मंत्र का उपयोग करूंगा ताकि उन्हें और अधिक वफादार बनाया जा सके। क्या वे मंदारिन बोलते हैं? धनुष ने पूछा। हाँ, वे जापानी, मंदारिन, अंग्रेजी, फ्रेंच और जर्मन में धारा प्रवाह हैं, कुवाको कितामिया ने सम्मानपूर्वक कहा। धनुष ने कहा, उस स्थिति में आप आत्मा शासन मंत्र का उपयोग करने के बाद उनमें से दो को मेरी मां की गुप्त रूप से रक्षा करने के लिए स्टार सिटी भेज दें। मैं अपनी मां की जानकारी आपको बाद में भेजूंगा। समझा, कुवाको कितामिया ने आदरपूर्वक कहा। धनुष ने फोन रख दिया। उन्होंने अपनी मां के बारे में जानकारी संपादित की और फिर उसे कुवाको भेज दिया। उसके बाद उसने कपड़े पहने, अपने दांत ब्रश किए और अपना मुंह धोया और पहली मंजिल पर हॉल में गया। भोजन कक्ष से भोजन की हल्की गंध आ रही थी। आप जाग गए। यह भोजन का समय है।
कंगजिया ने रसोई से दो बर्तन लिए और धनुष को देखते ही एक प्यारी सी मुस्कान दिखाई। उसे देखते हुए धनुष ने महसूस किया कि कंगजिया अजीब तरीके से चल रही थी। उसे अचानक कारण समझ में आ गया, फिर भी उसके पास मनुष्य कहे जाने वाले जीवों की रहस्यमयता के बारे में विलाप करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। कामजिया इतनी थकी हुई थी कि वह मुश्किल से एक उंगली भी हिला सकती थी और इससे पहले उसके पास कोई ताकत नहीं थी, फिर भी वह अब इतनी ऊर्जावान थी। उसके उज्ज्वल और उत्साही रूप को देखते हुए वह और अधिक सुंदर और लुभावनी लग रही थी। युआन चुलिंग सही था। पृथ्वी पर केवल थकी थकी गायें हैं और कोई भूमि जोतकर कभी खराब नहीं हुई है। धनुष चुपके से मुस्कुराते हुए भोजन कक्ष में चला गया। मालिक, गुयिन डाइनिंग टेबल पर बैठी थी और धनुष के आगमन को देखकर वह खुशी से भरी दिख रही थी। धनुष ने उसके छोटे से सिर पर हाथ फेरते हुए मुस्कुराते हुए कहा, चलो खाना खाते हैं। इसके अलावा कुछ दिनों बाद मैं तुम्हें अपने साथ जिंगमेन द्वीप ले जाऊंगा। हम गुयिन को परवाह नहीं थी कि वे कहाँ जाएंगे, उसे केवल धनुष के साथ रहने की परवाह थी। जिंगमेन द्वीप। कंगजिया, जो टेबल पर बर्तन रख रही थी, धनुष के शब्दों को सुनकर अचानक अभिव्यक्ति में बदलाव आया। उन दोनों का बस एक इंटीमेट इवेंट था, इसलिए वह धनुष को लेकर खास तौर से चिंतित हो गई। अगर धनुष को कहीं जाना होता तो शायद उसे इसकी परवाह नहीं होती, लेकिन अगर वह जिंगमेन द्वीप गया तो वह थोड़ी चिंतित थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि ओयांग लुलु वहां रहती थी और वह अब जिंगमेन द्वीप पर थी। कामजिया ने अपनी अभिव्यक्ति को सामान्य बनाने की बहुत कोशिश की और पूछा, बॉस, आप यिनिन को जिंगमेन द्वीप क्यों ले जा रहे हैं? यह खेलना है या कुछ और है? उसके विचारों से अनभिज्ञ धनुष ने उत्तर दिया, मैं उसे उसकी बड़ी बहन से मिलने ले जा रहा हूं और साथ ही रास्ते में विदेश यात्रा पर ले जा रहा हूं। मैंने पहले प्रशांत महासागर में एक द्वीप खरीदा था जिसके बारे में मैंने अभी तक नहीं देखा था, इसलिए कॉलेज शुरू होने से पहले मैं वहां जा रहा हूं। ओह सही, मेरे पास पासपोर्ट भी नहीं है। क्या आप मेरे और यिनिन के पासपोर्ट आवेदनों को संभालने में मेरी मदद कर सकते हैं? कांगजिया ने चुपके से आराम किया। फिर भी जब उसने सुना कि धनुष के पास एक और शिक्षु भी है जो एक महिला निकली तो वह चुपके से चकित रह गई। फिर उसने कहा, बॉस, आपको खुद पासपोर्ट के लिए आवेदन करना होगा और इसे प्राप्त करने में भी थोड़ा समय लगता है, लेकिन अगर आपको लोंग झेंगयू मिल जाए तो वह इसे पाने में सक्षम होना चाहिए। धनुष ने सिर हिलाया, फिर मैं उनसे मदद मांगूंगा। आओ बैठो और खाना खाओ। हमें अपने शरीर का ख्याल रखना होगा। शरीर का ख्याल रखना। अचानक कंगजिया को याद आया कि उन दोनों के बीच क्या हुआ था। जैसे ही उसने अपना सिर नीचे किया और मेज के सामने बैठ गई, उसके चेहरे पर एक आकर्षक शर्मीली अभिव्यक्ति तुरंत प्रकट हुई। गुयिन ने अपना छोटा सा चेहरा ऊपर उठाया और पूछा, मास्टर, क्या सीनियर सिस्टर का गुस्सा अच्छा है? क्या वह यिनिन को पसंद करेगी? धनुष मुस्कुराया, आपकी बड़ी बहन घायल है और कोमा में है। हालांकि उनका मिजाज बहुत अच्छा है।
इसके अलावा आप उसके जैसे दिखते हैं जब वह छोटी थी। मुझे लगता है कि वह निश्चित रूप से आपको पसंद करेगी। हम्मह गुयिन ने प्यार से सिर हिलाया। कामजिया ने फिर एक भ्रमित अभिव्यक्ति के साथ पूछा, आपके पास वास्तव में कितने प्रशिक्षु हैं, बॉस? वर्तमान में चार हैं, धनुष ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। कामजिया ने जारी रखा, मैं केवल चेन झिझोंग और गुयिन को जानता हूँ और जो अस्पताल में काम कर रहा है। दूसरा कौन है? मैंने इसे आपसे पहले क्यों नहीं सुना? धनुष ने फीकी मुस्कान के साथ जवाब दिया, कुछ बातें कहने में थोड़ी असहज होती हैं। थोड़ी देर रुको, तब तुम्हें उसके बारे में पता चलेगा। दोपहर के भोजन के बाद कंगजिया ने हड़बड़ी में साउथ गेट टाउन छोड़ दिया। मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन बिल्कुल शुरुआती चरण में था और बहुत सी चीजें थीं जिन्हें उसे व्यक्तिगत रूप से प्रबंधित करना था। अगर धनुष ने उसे एक दिन की छुट्टी भी दे दी तो भी वह इसके लिए राजी नहीं होगी। धनुष ने अपने विला के आंगन को छोड़ दिया और अपने लैंड रोवर को बाहर सड़क के किनारे खड़ा पाया। वह विला वापस गया और कार की चाबियां लीं। उसके बाद वह स्टार सिटी चीनी मेडिकल अस्पताल चला गया। उनके साथी ग्रामीण स्टार सिटी में अस्पताल में भर्ती होने आए और भले ही उन्होंने उनके लिए सब कुछ व्यवस्थित करने के लिए फोन किया, फिर भी उन्हें वहां जाकर उन्हें देखना पड़ा। वे उसे बड़े होते हुए देखते थे। आखिरकार स्टार सिटी चीनी मेडिकल अस्पताल में धनुष ने पार्किंग एरिया में कार खड़ी की और इनपेशेंट डिपार्टमेंट की तरफ चल पड़े। रास्ते में उन्होंने दाई जिन्यू को फोन किया और उनसे पांच घायल ग्रामीणों के वार्ड नंबर के बारे में पूछा। राष्ट्रपति कार्यालय में जब ली होंगजी दस्तावेजों की समीक्षा कर रहे थे तो उन्हें अचानक खुशी के साथ साथ काफी पछतावा भी हुआ। अफसोस इस बात का था कि अस्पताल में कुछ ही कमरे थे, जबकि रोजाना बड़ी संख्या में मरीज भर्ती हो रहे थे। यह खुशी की बात थी क्योंकि स्टार सिटी चाइनीज मेडिकल अस्पताल अब काफी प्रसिद्ध हो गया था, यहां तक कि देश के बड़े और प्रसिद्ध अस्पतालों ने भी उससे संपर्क किया था। यदि केवल धनुष हमेशा के लिए रह सकता है तो यह बहुत अच्छा होता। सांस अगर वह रहने के लिए तैयार थे तो मैं वास्तव में उन्हें अध्यक्ष का पद देने को तैयार था। जैसे ही उन्होंने दस्तावेजों को पढ़ना समाप्त किया, ली होंगजी ने अपना सिर हिलाया और आह भरी। रिंग रिंग रिंग। जैसे ही उसके सेल फोन की घंटी बजी, उसकी भौहें तन गईं। उसने मोबाइल लिया और कॉलर आईडी देखी। उसकी आंखें अचानक चमक उठीं। कॉल का जवाब देने के बाद वह बहुत ही मिलनसार लहजे में बोला, नमस्ते जिन्यू, क्या आपको कुछ चाहिए? क्या आपके मास्टर हमारे स्टार सिटी चीनी मेडिकल अस्पताल में आ रहे हैं? हाँ, मेरे मास्टर इनपेशेंट विभाग में अपने साथी ग्रामीणों से मिलने जा रहे हैं। फोन के माध्यम से दाई जिन्यू की आवाज आई। ली होंगजी के चेहरे पर एक खुशी का भाव लिखा हुआ था और उन्होंने तुरंत कहा, क्या आपने उन्हें अस्पताल आने पर रिपोर्ट करने का मेरा अनुरोध बताया? हाँ, मैंने किया, दाई जिन्यू ने कहा। ली होंगजी के चेहरे पर मुस्कान और भी घनी हो गई। चूंकि धनुष असहमत नहीं था, इसका मतलब था कि धनुष उसे देखकर बुरा नहीं मानेगा। जब उन्होंने वहां के बारे में सोचा तो उन्होंने फोन रख दिया और राष्ट्रपति के कार्यालय से बाहर आते ही उन्होंने तुरंत दाई जिन्यू से कहा, रोगी विभाग के वार्ड के अंदर।
सुजियांदे अपनी बेटी द्वारा छीले गए सेब के टुकड़े को खाते हुए बीमार बिस्तर पर आधा झुका हुआ था। उसी समय उन्होंने अगले बिस्तर पर मरीज से बात की, जो अभी अभी भर्ती हो रहा था, एक खुशी से संतुष्ट अभिव्यक्ति के साथ, जिस दिव्य चिकित्सक का आपने अभी उल्लेख किया है, मुझे पता है कि वह कौन है। न केवल मैं उसे जानता हूँ, बल्कि यह भी जानता हूँ कि उसका परिवार कहाँ रहता है। अगले बिस्तर पर एक सफेद बालों वाला बूढ़ा था जिसके बिस्तर के पास एक बेटा और बेटी थी। सुजियांदे के शब्दों को सुनकर बूढ़े व्यक्ति की बेटी ने जल्दी से उत्तर दिया, तुम्हें पता है कि वह कहाँ रहता है? वास्तव में मैंने सुना है कि यह दिव्य चिकित्सक आता है और बिना सूचना दिए चला जाता है। स्टार सिटी चीनी मेडिकल अस्पताल में उनकी चिकित्सा सेवा के लिए भी उनके पास कोई निश्चित समय नहीं है। मेरे पिताजी ने अस्पताल के अध्यक्ष से पूछा है और उन्हें यह भी नहीं पता था कि दिव्य डॉक्टर टैन चिकित्सा सेवाएं देने के लिए कब आएंगे। सुजियांडे ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, यह देखते हुए कि आप राष्ट्रपति को जानते हैं, मैं कह सकता हूं कि आप एक सामान्य व्यक्ति नहीं हैं। क्या आप जानते हैं कि हम इस वार्ड में क्यों रह सकते हैं? ऐसा इसलिए है क्योंकि धनुष ने अस्पताल के प्रमुख को फोन किया था। साथ ही मैंने उसे बड़े होते देखा। वह बच्चा समझदार, विचारशील और बुद्धिमान है, इसलिए कोई आश्चर्य नहीं कि वह एक दिव्य चिकित्सक बन गया। हाँ हाँ हाँ। अंकल जियांडे, आप मेरी कुछ ज्यादा ही तारीफ कर रहे हैं। यह थोड़े मुझे शर्मिंदा करता है। दरवाजे पर धनुष की आकृति प्रकट होते ही बाहर से आवाज आई। सुजियांदे के साथ साथ अन्य सुग्रामीणों के चेहरों पर तुरंत एक सुखद आश्चर्य की अभिव्यक्ति लिखी गई। सुजियांदे उठने के लिए संघर्ष कर रही थी, लेकिन धनुष ने उसे रोक दिया। अंकल जियांडे, आप घायल हो गए हैं, इसलिए उठें नहीं। आखिरकार हम रिश्तेदार हैं, इसलिए हम अपने बीच समारोहों में कटौती कर सकते हैं। कैसा है? क्या आपकी चोटें ठीक हो गई हैं? धनुष ने उसे देखकर मुस्कुराया और पूछा। सुजियांदे ने उत्साह से कहा, रिकवरी बहुत अच्छी है। डॉक्टरों ने कहा कि मुझे अस्पताल छोड़ने से पहले केवल 10 से 15 दिन चाहिए। धनुष, यह वास्तव में तुम हो। लेकिन क्या आप किंघे काउंटी नहीं जा रहे थे? अब आप स्टार सिटी में वापस कैसे आए? घर पर सब कुछ अच्छी तरह से संभाला गया है और आपको घायल करने वाले अपराधी ने माफी मांगी है और अपनी गलतियों को स्वीकार किया है। उन्हें मुआवजा भी दिया। तो यह घटना का अंत है। जहां तक मेरी बात है, मुझे कुछ चीजों का ध्यान रखना है, इसलिए मैं स्टार सिटी वापस आ गया। इसके तुरंत बाद धनुष ने वार्ड के अंदर अन्य गांवों का अभिवादन किया। हालांकि वह वर्तमान में धनी और शक्तिशाली था, साथ ही इस अस्पताल में एक दिव्य चिकित्सक के रूप में प्रतिष्ठित होने के बावजूद उसने अहंकारी व्यवहार नहीं किया और उसका रवैया हमेशा की तरह विनम्र था। अगले बीमार शैया पर सफेद बालों वाला बूढ़ा जो सिरहाने आधा बैठा हुआ था, धनुष को कौतूहल भरी निगाहों से देख रहा था। उसके बच्चे भी यही कर रहे थे। उन्होंने सुना था कि डिवाइन डॉक्टर टैन बहुत छोटा था, लेकिन यह उनकी कल्पना से बाहर था कि वह इतना छोटा होगा। धनुष और साथी सुग्रामीणों को एक दूसरे का अभिवादन करते देख बूढ़ा फिर मुस्कुराया और कहा, हीरोज वास्तव में युवाओं से आते हैं।
मैंने सुना है कि डिवाइन डॉक्टर टैंग एक युवक है, लेकिन इतना युवा होना मेरी कल्पना से परे है। दिव्य डॉक्टर टैंग, आप आते हैं और चले जाते हैं, जैसे कि यह एक संयोग है, क्या मैं आपसे अभी अपनी बीमारी की जाँच करने के लिए कह सकता हूँ? धनुष ने वृद्ध की ओर आँखों में थोड़ी सतर्कता से देखा। जैसे ही वह भर्ती विभाग में आया, उसे एक असामान्य बात का एहसास हुआ। पूरे भर्ती विभाग में कैजुअल सूट में कम से कम बीस आदमी थे जो सीढ़ियाँ और लिफ्ट देख रहे थे। वार्ड के गलियारे में कई कठोर दिखने वाले पुरुष भी थे जो मार्शल आर्ट विशेषज्ञ प्रतीत होते थे जो जानबूझकर वार्ड को देख रहे थे। अत उन्होंने पहले ही अनुमान लगा लिया कि वृद्ध व्यक्ति की पहचान निश्चित रूप से असाधारण थी। इसके अलावा उसने महसूस किया कि बूढ़ा आदमी कुछ जाना पहचाना था, लेकिन उसे याद नहीं था कि उसने उसे कहाँ देखा था। कुछ देर चुप रहने के बाद उसने पूछा, तुम्हारी बीमारी क्या है? बूढ़ा व्यक्ति कुटिलता से मुस्कुराया, यह दमा है, कई वर्षों से पुराना है। यह आजकल गंभीर होता जा रहा है। इसलिए जब मैंने सुना कि स्टार सिटी चाइनीज मेडिकल अस्पताल में एक दिव्य चिकित्सक ड्यूटी पर है तो मेरे बच्चे मुझे बीजिंग से यहाँ ले आए। मुझे आपको कैसे संबोधित करना चाहिए? धनुष ने सिर हिलाया। बूढ़ा हंसा, मेरे परिवार का नाम भी टैंग है। हमारा पूरा परिवार लगभग 500 साल पहले एक ही लाइन से आया होगा। परिवार का नाम तांग, बीजिंग से। धनुष की भौहें तन गईं। हालाँकि सुलिंगयुन ने अपने पिता के बारे में उन्हें बहुत अधिक जानकारी नहीं दी थी, फिर भी उन्होंने उसे बताया था कि उनके पिता बीजिंग से आए थे और उनका उपनाम तांग भी था। हालाँकि उसने चुपके से अपना सिर हिला दिया, क्योंकि उसे विश्वास नहीं था कि दुनिया में ऐसा संयोग हो सकता है। इसके अलावा, जिस पिता को उसके प्रति कोई स्नेह नहीं था, उसे उनसे कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। इस परिवार की पृष्ठभूमि साधारण नहीं थी। यदि वह इस परिवार से संबंधित होता तो क्या वह संभवतः अपनी मां को भी पसंद करता, जो कि ग्रामीण इलाकों की एक साधारण महिला थी? धनुष ने बूढ़े आदमी के मुस्कुराते हुए चेहरे को देखा और हल्के से कहा, सच कहूँ तो तांग सरनेम वाले लोगों पर मेरी कोई अच्छी छाप नहीं है। अगर मैं कर सकता तो मैं वास्तव में चाहता था कि मेरा उपनाम सु हो। वैसे भी अस्थमा का इलाज बहुत आसान है। बीमारी की समस्या फेफड़ों के अंदर होती है। कृपया प्रतीक्षा करें जब तक कि आपका परिवार आपको परामर्श कक्ष में नहीं ले जाता है और मैं वहाँ आपका इलाज करूँगा। दस्तक दस्तक। अस्पताल के दो नेताओं के साथ ली होंगजी ने जैसे ही दरवाजा खटखटाया, अंदर घुसे। धनुष को देखते ही वह तुरंत उत्साह से बोला, धनुष, तुम सच में आ गए। तुम्हें पता है, मैं वास्तव में उत्साहित होने के साथ साथ संकट में भी हूँ। यदि आप नहीं आए तो मुझे डर है कि मुझे आपसे मिलने जाना पड़ेगा। आह, धनुष ने हैरान भाव से कहा, क्या कोई ऐसी चीज है जिसके लिए तुम्हें मेरी जरूरत है? ली होंगजी ने मुस्कुराते हुए कहा, बेशक ऐसे मामले हैं जिनकी आपको जरूरत है। आपकी वजह से हमारा स्टार सिटी चीनी मेडिकल अस्पताल पूरे देश में प्रसिद्ध हो गया है। आपने उन कठिन से इलाज वाली आंतरिक बीमारियों को ठीक किया है और बहुत सारे रोगियों का इलाज भी किया है जो देश के अन्य क्षेत्रों से आए थे, जिनका इलाज कई बड़े अस्पतालों के उत्कृष्ट डॉक्टरों द्वारा नहीं किया जा सकता था। इसलिए आप चिकित्सा जगत के सबसे चमकदार सुपरनोवा हैं।
मुझे यह मत बताओ कि जब आप अस्पताल आए तो आपको इसका एहसास नहीं हुआ। यह इनपेशेंट विभाग पहले से ही देश भर से आने वाले रोगियों से भरा हुआ है, यहाँ तक कि हर मंजिल पर प्रत्येक गलियारा अस्थायी रूप से बीमार बिस्तरों से भरा हुआ है। हमने कल जो पचास बिस्तर खरीदे थे, वे पर्याप्त नहीं हैं, गलियारों में बहुत सारे मरीज पड़े हैं। धनुष चकित था और उसने अविश्वास के साथ कहा, स्टार सिटी चीनी मेडिकल अस्पताल की प्रसिद्धि वास्तव में इतनी बड़ी हो गई है। ली होंगजी ने मुस्कुराते हुए कहा, यह बिल्कुल सच है। धनुष ने उसकी नाक को छुआ और हल्के से कहा, ऐसा लगता है कि मैं यहाँ जितनी बार चिकित्सा सेवा देता हूँ, उतनी बार कम कर दूँ। ऊँचे पेड़ हवा को आकर्षित करते हैं, जबकि मैं खुद कभी भी सुर्खियों में रहना पसंद नहीं करता। उसने फिर अपना सिर घुमाया और बूढ़े व्यक्ति से बोला, इसके बारे में क्या ख्याल है, आपके बच्चे आपको परामर्श कक्ष में ले जाएँ। मैं वहाँ तुम्हारी जाँच करूँगा। बाद में आप समय बचा सकते हैं और तुरंत निकल सकते हैं। ली होंगजी ने बूढ़े व्यक्ति की ओर देखा और उसकी आँखों में एक असामान्य रोशनी चमक उठी। फिर उन्होंने जल्दी से कहा, सीनियर चीफ, चूँकि धनुष आपका इलाज करने को तैयार हैं, इसलिए आप अंततः अपने अस्थमा से ठीक हो पाएँगे। वह धनुष में विश्वास करता था क्योंकि वह एक बात जानता था, सन वेंजिंग की मां। वह एक बूढ़ी औरत थी जो मध्य चरण के लिवर कैंसर से पीड़ित थी और धनुष द्वारा ठीक हो गई थी। यह केवल एक मजाक होगा यदि एक दिव्य चिकित्सक जो एक बूढ़ी महिला के मध्य चरण के लीवर कैंसर का इलाज करने में सक्षम था, अस्थमा का इलाज करने में असमर्थ था। इसलिए उन्हें धनुष पर काफी भरोसा था। वरिष्ठ अधिकारी धनुष ने भौहें चढ़ा लीं। उसके दिमाग में अचानक एक तस्वीर कौंध गई। उसे अचानक समझ आया कि उसे ऐसा क्यों लगा कि यह बूढ़ा कुछ जाना पहचाना लग रहा है। वह देश के शीर्ष नेताओं में से एक थे और उन्हें पूरे देश के शीर्ष दस प्रभावशाली व्यक्तियों में शामिल किया जा सकता था। वह पहले उन्हें टीवी न्यूज में देखा करते थे। बूढ़े व्यक्ति ने भौचक्का होकर धीमी आवाज में जवाब दिया, राष्ट्रपति ली, क्या मैंने आपसे नहीं कहा है कि मुझे फोन न करें, मुझे ओल्ड टैंग कहना ठीक है। आह हा हा हा। ली होंगजी ने जल्दी से एक विनम्र मुस्कान बिखेरी और कहा। बूढ़े आदमी ने मुस्कुराते हुए धनुष की ओर देखा और कहा, दिव्य डॉक्टर टैंग, तब मुझे आपको परेशान करना पड़ेगा। अगर पहले से कुछ तैयार करना है तो आप सीधे राष्ट्रपति ली को बता सकते हैं। धनुष ने थोड़ा सिर हिलाया, गर्म पानी और साफ तौलिए का एक बेसिन तैयार करें। साथ ही मेरे लिए अल्कोहल कॉटन के साथ कुछ मेडिकल अल्कोहल भी तैयार करें। ली होंगजी के पीछे गए अस्पताल के नेता ने तुरंत कहा, मैं तुरंत जाकर उन्हें तैयार करूँगा। धनुष ने अपना हाथ हिलाया और ली होंगजी से बात की, मुझे कुछ दिनों के लिए विदेश यात्रा करनी चाहिए। अगर मैं तय समय से पहले मामलों को संभाल सकता हूं तो कॉलेज शुरू होने से पहले मेरे पास अभी भी कुछ समय होगा, इसलिए मैं अस्पताल आऊंगा और कुछ दिनों के लिए चिकित्सा सेवाएं दूंगा। लेकिन यदि मैं देर से वापस आया तो मैं अब यहाँ चिकित्सा सेवा नहीं दे पाऊंगा। छुट्टी आने पर मेरे पास फिर से समय होगा। उन मरीजों के बारे में जो देश भर से आ रहे हैं, अस्पताल में अभी भी अन्य डॉक्टर हैं, इसलिए आप उन्हें इसे संभालने दे सकते हैं।
जैसे ही ली होंगजी ने इसे सुना, एक कड़वी और खट्टी अभिव्यक्ति ने तुरंत उनके चेहरे को ढक लिया। अस्पताल में इतने ही बाहरी मरीज आए थे। अगर धनुष को अपना कार्यभार कम करना होता तो शायद वह शीर्ष नेता के रूप में इसे झेलने में असमर्थ होते। आखिरकार रोगियों में ऐसे बहुत से लोग थे जिनकी असाधारण पृष्ठभूमि थी। भले ही वे अपने सामने वाले की तुलना में फीके पड़ गए हों, फिर भी कुछ लोगों को ठेस पहुंचाना वास्तव में अच्छा नहीं था। ली होंगजी ने सावधानी से पूछने से पहले एक पल के लिए झिझकते हुए कहा, धनुष, आपको विदेश जाने से पहले कुछ दिनों तक प्रतीक्षा करने की आवश्यकता नहीं है। क्या आप जाने से दो दिन पहले ले सकते हैं? इसके अलावा वे मरीज थोड़े दयनीय होते हैं और वे दूर दूर से आते हैं। यदि वे आपको नहीं देख पाते हैं तो वे बहुत निराश होंगे। आप निश्चिंत हो सकते हैं कि दो दिनों के लिए चिकित्सा सेवा देने के बाद मैं एक महत्वपूर्ण मामले के कारण तुरंत आपकी छुट्टी की घोषणा करूँगा, यह कहते हुए कि आप थोड़े समय के भीतर हमारे स्टार सिटी चाइनीज मेडिकल अस्पताल में वापस नहीं आएँगे। धनुष सिर हिलाने से पहले एक पल के लिए चुप हो गया तो ठीक है। मुझे कल कुछ काम है, लेकिन जब मैं इसे कर लूँगा तो मैं यहाँ दो दिनों के लिए इलाज कराने आऊँगा। सुखद आश्चर्य से ली होंगजी ने कहा, महान, मैं तुरंत सबको बता दूँगा। दस्तक दस्तक। वार्ड का दरवाजा खटखटाया गया। जैसे ही उसने बाहर लोगों की भीड़ को देखा जो कमरे में प्रवेश करने ही वाली थी, धनुष एक क्षण के लिए शून्य में घूरता रहा और आश्चर्य से उसकी आँखें भर आईं। ऐसा इसलिए था क्योंकि वह उनमें से किसी को जानता था, जिंगमेन द्वीप तांग डोंग में सीसाइड स्ट्रेट मैनर के मालिक। बीमार बिस्तर पर बूढ़े आदमी के चेहरे पर अभिव्यक्ति उदास हो गई क्योंकि उसने भारी स्वर से पूछा, तुम यहाँ क्यों हो? टैंग डोंग खुद स्पष्ट रूप से धनुष को यहाँ देखकर हैरान था। उसने धनुष का सामना किया और उस पर सिर हिलाया। मजबूर होकर मुस्कुराने के बाद उसने बूढ़े को जवाब दिया, अंकल, मेरे पिता ने सुना है कि आप इलाज के लिए स्टार सिटी आ रहे हैं, इसलिए वह चाहते थे कि मैं आपसे मिलने आऊं। इसके अलावा स्टार सिटी में मेरे परिचित भी हैं, इसलिए इस बार मेरी यात्रा उन्हें व्यापार के लिए तैयार कई सामान देने के लिए भी है। हम बूढ़े आदमी ने ठंडेपन से कहा, तुम्हारे पिता के लिए मुझे याद करना दुर्लभ है। एह, ऐसा ही होगा। चूँकि तुम आए हो और मुझे देखा भी है, बस जाओ और अपना काम संभालो। टैंग डोंग ने कुटिलता से मुस्कराते हुए कहा, अंकल, भले ही मैं अपने व्यवसाय की देखभाल करना चाहता हूँ, फिर भी मुझे पहले अपने परिचित को ढूंढना होगा। अगर मैं अभी जाता हूँ तो मैं व्यापारिक लेन देन पूरा नहीं कर पाऊंगा। बूढ़ा गुस्से से चिल्लाया, चाहे आप अपना व्यवसाय करने में सक्षम हो या असमर्थ हो, इसका इस जगह से क्या संबंध होगा? आप एक वयस्क हैं, फिर भी आप इतने तुच्छ कैसे हो सकते हैं? क्या आपके लिए यहाँ अपना व्यावसायिक लेन देन करना संभव होगा? हम टैंग डोंग ने एक कुटिल मुस्कान बिखेरी, अंकल, जिस व्यक्ति के साथ मेरा लेन देन होने वाला है वह बिल्कुल यही है। बूढ़ा आदमी एक पल के लिए हैरान हुआ, इससे पहले कि वह गुस्से में उड़ता। इस समय धनुष के चेहरे पर मुस्कान की एक झलक दिखाई दी और उसने कहा, तांग डोंग, इस बार आप कितने माल लाए? टैंग डोंग ने मुस्कराते हुए अपनी उंगलियां आगे बढ़ाई, पांच। धनुष ने सिर हिलाया, वे कहाँ हैं?
मैंने कुछ लोगों को अंतिम लेन देन स्थल पर ले जाने के लिए भेजा है। मैं मूल रूप से आपको कॉल करने से पहले अपने चाचा को देखना चाहता था, लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं आपसे यहाँ टकराऊंगा। कैसा है? आपके यहाँ रिश्तेदार या दोस्त भी अस्पताल में भर्ती हैं? तांगशी ने बीमार बिस्तर पर पड़े दो ग्रामीणों की ओर इशारा किया और जवाब दिया, हाँ, वे घायल हैं, इसलिए मैं उन्हें देखने आया था। यह मेरे लिए वैसा ही है। मुझे ऐसे संयोग की उम्मीद नहीं थी। यह बुजुर्ग आपका चाचा निकला। राष्ट्रपति ली, भले ही मैं न बोलूं, शायद आपका अस्पताल उनसे अस्पताल में भर्ती और चिकित्सा उपचार शुल्क लेने से भी डरता है, है ना? ली होंगजी ने एक शर्मिंदा मुस्कान दी, बेशक, बिल्कुल। बूढ़ा आदमी आंशिक रूप से बीमार सिर पर बैठा था और उसने तांग डोंग और धनुष को विस्मय से देखा। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि उनका भतीजा धनुष को जानता होगा और यहां तक कि उनके साथ व्यापारिक सौदे भी करेगा। जिज्ञासा से उन्होंने पूछा, टैंग डोंग, दिव्य डॉक्टर टैंग के साथ आपका सहयोग, यह किस तरह का व्यवसाय है? दिव्य डॉक्टर टैंग। टैंग डोंग ने धनुष की ओर एक अजीब भाव से देखा और सच में जवाब दिया, अंकल, आप भी हमारे परिवार की जागीर के बारे में जानते हैं। धनुष ने उन भयंकर जानवरों की हड्डियों के साथ साथ उसके शरीर से अन्य सामग्री को उच्च कीमत पर खरीदा। मैं उसे चार मरे हुए खूंखार जानवर और उसकी हड्डियां बेच चुका हूं और इस बार मैं पांच ले आया। बूढ़ा हैरान था, डॉक्टर टैंग, आखिर तुम क्या बना रहे हो? इस अस्पताल में डॉक्टर होने के साथ साथ आप एक छात्र भी लगते हैं। क्या आपने अपना खुद का व्यवसाय शुरू किया है? धनुष ने हल्के से कहा, मेरे पास एक छोटा सा व्यवसाय है जो कुछ पैसे कमाता है और मेरे परिवार का समर्थन करता है। आपकी एक विशिष्ट स्थिति है, इसलिए आप हम जैसे छोटे लोगों की कठिनाइयों को नहीं जानते हैं। बूढ़ा अवाक था। उसका उपनाम तांग था और उसे तांग गोशेंग कहा जाता था, जबकि बिस्तर के पास उसके बच्चे तांग युनपेंग और तांग मिन थे। इस समय तांग युनपेंग ने भौहें चढ़ाई, दिव्य डॉक्टर टैंग, हालांकि मेरे पिता का रुतबा ऊंचा है, फिर भी वे लोगों की कठिनाइयों को समझते हैं। यदि आप उसके बारे में कुछ नहीं जानते हैं तो मैं पूछता हूं कि आप इस तरह गैरजिम्मेदाराना तरीके से बात न करें। धनुष ने उस पर ठंडी निगाह डाली और कोई जवाब नहीं दिया। तांग गोशेंग ने धीमी आवाज में डांटा, युनपेंग, बकवास मत करो। डांटने के बावजूद अंदर ही अंदर वह हैरान रह गया। वह बता सकता था कि धनुष ने उसकी पहचान का सही अनुमान लगाया था, फिर भी उसे उससे जरा सा भी डर नहीं था। मानो उसकी हैसियत और पहचान कुछ भी नहीं थी। वह जानता था कि यदि आम लोग उसकी पहचान जानेंगे तो उसे यकीन था कि वे बहुत हैरान होंगे और तुरंत उसके सामने सम्मानपूर्वक व्यवहार करना शुरू कर देंगे। उदाहरण के लिए स्टार सिटी चीनी मेडिकल अस्पताल के अध्यक्ष ली होंगजी। तांग युनपेंग ने डांटते ही थोड़ी मजबूर मुस्कान दिखाई। उसने धनुष को सबक सिखाने का इरादा किया था, लेकिन बाद वाला आखिरकार एक दिव्य चिकित्सक था और उसके पिता की बीमारी को भी उसके इलाज की जरूरत थी, इसलिए वह केवल अपने दिल के अंदर विचार को ही दबा सकता था। धनुष को देखकर टैंग गोशेंग हंसा, दिव्य डॉक्टर टैंग, मैंने आपको अपने ऊपर हंसाया। मेरे ये बच्चे किसी काम के नहीं हैं और बेकार की बातें करना पसंद करते हैं, इसलिए कृपया इन्हें नजरअंदाज करें। यह सिर्फ इतना है कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि इतनी छोटी उम्र के बावजूद आपके पास इतनी बड़ी क्षमता होगी। धनुष ने उदासीनता से कहा, कोई बात नहीं।
दूसरी ओर टैंग डोंग धनुष के हाव भाव पर उदासीनता देख सकता था। उसने जल्दी से कहा, धनुष, मैं वास्तव में कभी नहीं जानता था कि तुम अप्रत्याशित रूप से एक दिव्य चिकित्सक बन जाओगे। अगर मुझे यह पहले से पता होता तो मैं आपको अपने चाचा की जांच करने के लिए पहले ही कह देता। धनुष ने कहा, अभी इसका इलाज करने में देर नहीं हुई है। भले ही उन्हें सांस लेने में कुछ तकलीफ हो, फिर भी उनके लिए आठ से दस साल से ज्यादा जीने में कोई दिक्कत नहीं होगी। जब मैंने उसका अस्थमा ठीक कर दिया, तब भी वह दस साल से अधिक जीवित रह सकता था। महान टैंग डोंग को सुखद आश्चर्य हुआ। टैंग डोंग का रंग अचानक टिमटिमा गया। उसे अचानक कुछ याद आया और उसने जल्दी से कहा, धनुष, चूंकि आप एक दिव्य चिकित्सक के रूप में प्रतिष्ठित हैं, यहां तक कि मेरे चाचा भी आपके इलाज के लिए हजारों मील से स्टार सिटी तक गए थे, तो क्या क्या आपके लिए मेरे तीसरे का इलाज करना संभव हो सकता है, भाई? यदि आप उसका इलाज कर सकते हैं तो मैं आपको सभी भयंकर जानवरों के शरीर और हड्डियां मुफ्त में दे दूंगा, मैं उनके लिए एक पैसा भी नहीं मांगूंगा। बीमार बिस्तर पर तांग गोशेंग, बिस्तर के पास तांग युनपेंग और तांग मिन, उन सभी की आत्मा चौंक गई थी क्योंकि उनकी आंखें तुरंत धनुष को तीव्रता से घूर रही थीं। सब मुफ्त में दिया जाएगा? धनुष ने तांग डोंग को हैरानी से देखा। किसी को पता होना चाहिए कि एक भयंकर जानवर के शरीर और हड्डियों की कीमत लगभग पांच मिलियन युआन थी और यह बाद में बढ़ती रहेगी। और इस आदमी ने कहा कि वह उन सभी को मुफ्त में उसके पास भेजेगा। कीमत ही क्या यह बहुत बड़ी संख्या नहीं थी? उसकी बीमारी क्या है? टैंग डोंग ने भारी लहजे में जवाब दिया, उसके दिमाग पर जोर से चोट लगी थी और वह 19 साल से कोमा में है। दुनिया भर के सबसे प्रसिद्ध चिकित्सा विशेषज्ञों ने निर्धारित किया है कि वह एक वानस्पतिक अवस्था में है। धनुष ने सिर हिलाया, यदि कोई अवसर है तो मैं कोशिश करूंगा, लेकिन फिलहाल मैं बहुत व्यस्त हूं, इसलिए मेरे पास समय नहीं है। टैंग गोशेंग ने उत्सुकता से पूछा, दिव्य डॉक्टर टैंग वायु, आप किसी का इलाज वानस्पतिक अवस्था में कर सकते हैं? धनुष ने हल्के से कहा, मैं इसका इलाज कर सकता हूं या नहीं, मैं उसकी जांच करने के बाद ही बता सकता हूं। वह 19 साल से कोमा में है, फिर भी वह अब तक जिंदा है। ऐसा लगता है कि आपने काफी श्रमसाध्य प्रयास खर्च कर दिए हैं। तांग गोशेंग के चेहरे पर एक दर्दनाक अभिव्यक्ति चमक उठी। उसने अपनी झुर्रीदार हथेली को कसकर पकड़ लिया। कुछ सेकंड की चुप्पी के बाद वह कड़वाहट से बोला, वह मेरा सबसे छोटा बेटा है। वह 25 वर्ष का था जब वह एक वानस्पतिक अवस्था में प्रवेश कर गया था और संयोग से वह इस स्टार सिटी में घायल हो गया था। प्रसिद्ध शहर। धनुष स्तब्ध था क्योंकि उसका दिल अचानक तनावग्रस्त हो गया। एक क्षण चुप रहने के बाद धनुष ने गहरे स्वर में पूछा, तुम्हारे सबसे छोटे बेटे का नाम क्या है? तांग युंडे तांग गोशेंग ने धीमे और गहरे स्वर में उत्तर दिया। क्या कहा आपने? धनुष का रंग बहुत बदल गया और पीला पड़ गया, उसकी आंखों में अविश्वास झलक रहा था। तांग युंडे, यह एक जाना पहचाना लेकिन अपरिचित नाम था, जिसके लिए उन्होंने 20 वर्षों तक इसे मजबूती से अपने कानों में उकेरा। और इतने सालों तक इस नाम का मालिक भी उसकी नफरत का निशाना बना। तांग गोशेंग ने धनुष को देखते ही चौंक गए, दिव्य चिकित्सक तांग, आप कैसे आए? धनुष ने तांग गोशेंग की ओर देखा और उसकी आँखों में ठंडक छा गई और उसने कई सवाल पूछे, तांग युंडे, क्या वह 19 साल पहले स्टार सिटी में एकांत में रहते थे? उस समय 25 साल का बीजिंग से आता है और कभी एक प्रसिद्ध सैनिक थे। तांग गोशेंग हैरान था, तुम्हें इस बारे में कैसे पता चला? धनुष का भद्दा चेहरा और अधिक गंभीर हो गया। वह एक झटके में समझ गया। फिर उसने ली होंगजी की ओर देखा और कड़े लहजे में कहा, उन्हें स्टार सिटी चीनी मेडिकल अस्पताल से बाहर निकालो और स्टार सिटी से बाहर निकालो। मैं उसकी बीमारी का इलाज कभी नहीं करूँगा, भले ही वह मर जाए। क्या? ली होंगजी हैरान रह गए। वह हक्का बक्का रह गया और धनुष के अचानक हिंसक रूप से भड़कने से स्तब्ध रह गया। धनुष की आँखें भेड़िए की तरह थीं। तांग गोशेंग, तांग युनपेंग, तांग मिन और साथ ही तांग डोंग को बर्फीली, मृत आँखों से देख रहे थे। वह घूमा और तेजी से निकल गया। जब वह सीढ़ियों पर था तभी रुका। दीवार से पीठ टिकाकर वह बुरी तरह हांफने लगा। तांग युंडे, वह इस नाम के मालिक से कैसे नफरत करता था? उसने मूल रूप से सोचा था कि बड़े होने के बाद वह उससे नफरत नहीं करेगा, यहाँ तक कि यह विश्वास करते हुए कि उनके बीच कोई संपर्क कभी नहीं होगा। फिर भी उसने अचानक इस आदमी का नाम सुना और यहाँ तक कि उसके पिता और भाई बहनों को भी देखा। बरसों से उसके दिल में दबी दबी नफरत का सैलाब एक बार फिर फूट पड़ा। यह नफरत खुद के लिए नहीं, बल्कि उसकी अकेली और परित्यक्त मां के लिए थी जिसने उसे पाला। धनुष के हाथ कांप रहे थे। उसने अपनी जेब से एक सिगरेट का पैकेट निकाला, उसे जलाया और दो बार गहराई से चूसा। धीरे धीरे उसकी अंतरतम दुनिया के अंदर का गुस्सा वापस सामान्य हो गया। वार्ड के अंदर धनुष की प्रतिक्रिया से टैंग परिवार हैरान रह गया। वे इस बात से अनभिज्ञ थे कि धनुष उन्हें इतनी तीव्र घृणा क्यों दिखाएगा। धनुष की अभी अभी की अभिव्यक्ति ने उन्हें यह सोचने पर मजबूर कर दिया कि वे उनके नश्वर शत्रु थे। क्या हुआ? तांग गोशेंग के होंठ कांप रहे थे और कई बार हिले भी। उसने चौंक कर दरवाजे की ओर देखा। अचानक उसे कुछ एहसास हुआ और उसकी आँखें अविश्वास से चौड़ी हो गईं। फिर वह कड़क आवाज में चिल्लाया, जल्दी से उसे पकड़ लो, उसे खोजो और उसे वापस लाओ। तांग युनपिंग अपनी चकाचौंध से जागा, संभलने के बावजूद एक भ्रमित अभिव्यक्ति के साथ पूछा, पिताजी, यह किस तरह की स्थिति है? टैंग गोशेंग मानो अपने बेटे का सवाल सुनने में असमर्थ था। अपने मन के अंदर उन्होंने अपने सबसे छोटे बेटे की वानस्पतिक अवस्था में आने से पहले की पुकार को बार बार याद किया। पिता, आप फिर से दादा बनेंगे। लिटिल युन अब गर्भवती है, तीन महीने हो गए हैं। यह हो सकता है। तांग गोशेंग का बूढ़ा शरीर थोड़ा कांप रहा था। वह जानता था कि उसका एक लापता पोता या पोती है जिसे उसने कभी नहीं देखा था। 19 साल पहले उन्होंने अपने सबसे छोटे बेटे की पत्नी यानी अपनी बहू को खोजने के लिए बड़ी संख्या में लोगों को भेजा था, जिनसे वह पहले कभी नहीं मिले थे।
हालाँकि वह केवल इतना जानता था कि उसके सबसे छोटे बेटे की पत्नी को लिटिल you कहा जाता था और कोई जानकारी नहीं थी। इसलिए वे स्वाभाविक रूप से जाँच से कुछ भी पता लगाने में असमर्थ थे। वह हमेशा सोचता था कि उसका सबसे छोटा बेटा एक दिन जागेगा और फिर वह उससे अपनी बहू और उसकी पोती या पोते के बारे में सुनेगा। दुर्भाग्य से वह निराशा से मारा गया था। टैंग युनपेंग ने उत्सुकता से भरी आँखों से अपने पिता की लगातार बदलती अभिव्यक्ति को देखा, जबकि टैंग मिन और टैंग डोंग उलझन में दिखे, क्योंकि उन्हें इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि वे किस तरह की स्थिति में हैं। तुम उसका पीछा क्यों नहीं कर रहे हो? तांग गोशेंग अपनी चकाचौंध से बाहर आया और तुरंत बाहर निकला क्योंकि उसने देखा कि उसके बच्चे अभी भी वहीं थे। तांग युनपेंग कुछ देर के लिए हिचकिचाए। फिर वह घूमा और वार्ड से बाहर चला गया। जैसे ही वह बाहर गलियारे में दाखिल हुआ, वह अभी भी पूरी प्रक्रिया का पता लगा रहा था। उन्होंने कैजुअल वेश में एक अंगरक्षक की ओर हाथ हिलाया और पूछा, जो युवक अभी अभी वार्ड से निकला है, वह कहाँ गया? गार्ड ने सीढ़ियों की ओर इशारा किया, वहाँ। तांग युनपेंग ने सिर हिलाया और सीढ़ियों की ओर बढ़ गया। जैसे ही वह वहाँ पहुँचा, उसने धनुष को दीवार पर झुककर देखा, उदास दिख रहा था और सिगरेट पी रहा था। दिव्य डॉक्टर टैंग, मैं जानना चाहता हूँ कि आपने ऐसा क्यों किया? धनुष ने उनकी ओर ठंडे और निर्लिप्त भाव से देखा, तुम्हारे पास न तो अधिकार है और न ही योग्यता। तुम्हारे पिता को भी यह अधिकार नहीं है। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो उस समय टैंग युंडे को आपके परिवार से निकाल दिया गया था और फिर वह अकेले स्टार सिटी आया था, क्या मैं सही हूँ? तांग युनपेंग ने अपनी भौहें सिकोड़ते हुए पूछा, तुम्हें मेरे सबसे छोटे भाई की स्थिति के बारे में इतना कैसे पता है? धनुष ने अपना सिर हिलाया, मैं बहुत कम जानता हूँ, लेकिन ये मेरे परिवार को आपके टैंग परिवार से घृणा करने के लिए काफी हैं। इसलिए मैं तुमसे कह रहा हूँ कि मुझे उकसाओ मत। आपका टैंग परिवार बड़ा और शक्तिशाली हो सकता है, लेकिन अगर मैं आपको नष्ट करना चाहता हूँ तो यह अभी भी मेरी क्षमताओं में है। तांग युनपेंग के चेहरे पर भ्रूभंग और गहरा हो गया क्योंकि उसने पूछना जारी रखा, आप हमारे प्रति बहुत शत्रुतापूर्ण प्रतीत होते हैं। क्या मेरे टैंग परिवार और आपके बीच कोई नफरत और द्वेष है? धनुष ने व्यंग्य करते हुए कहा, एक शिकायत? मैं कैसे कामना करता हूँ कि यह केवल शिकायत थी। बस इसे भूल जाओ, मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि मैं तुम्हारे पिता की बीमारी का इलाज नहीं कर सकता। इससे खुद निपटने की पूरी कोशिश करें। इतना कहकर वह नीचे चला गया। इंतजार। एक तेज आवाज गूंजी। यह तांग युनपेंग नहीं बल्कि तांग गोशेंग था जो किसी के साथ आया था जो उसे सहारा दे रहा था। धनुष रुक गया और उसे ठंडी नजरों से देखा। तांग गोशेंग धनुष के सामने रुक गया। वह बुदबुदाने से पहले काफी देर तक धनुष के चेहरे को गौर से देखता रहा। आप तो ऐसे ही दिखते हैं, कम से कम साठ प्रतिशत। बीस साल पहले मैंने लगभग स्टार सिटी को पूरी तरह से बदल दिया था, लेकिन फिर भी मैं अपनी सबसे छोटी बहू लिटिल युन नामक महिला को खोजने में असफल रही। चूँकि युंडे अचानक घायल हो गया और एक वानस्पतिक अवस्था में बदल गया, बीस साल हो गए हैं कि मैं उसके जागने की उम्मीद कर रहा था, ताकि वह मुझे व्यक्तिगत रूप से उस महिला का पूरा नाम बता सके। उसी समय उसने मुझे बताया कि वह पहले से ही गर्भवती थी और यहाँ रहती थी। क्या? तांग युनपेंग और धनुष बिना किसी एहसास के चिल्लाए। यहाँ तक कि टैंग डोंग की आँखें भी चौड़ी हो गईं, उसकी आँखों से अविश्वास छलक रहा था।
वे सभी इस मामले के बारे में जानते थे और वे लंबे समय से इसका उत्तर खोज रहे थे। यह हो सकता है। तीनों लोगों की निगाहें धनुष को गौर से देख रही थीं। धनुष चुप था। वह उस वर्ष घटित वास्तविक तथ्यों के बारे में कुछ नहीं जानता था। यदि वह आदमी अचानक लापता हो गया क्योंकि वह गंभीर रूप से घायल हो गया था और वानस्पतिक अवस्था में बदल गया था और फिर राजधानी वापस लाया गया था तो क्या उसे इसके लिए उससे घृणा करनी चाहिए? अंत में धनुष ने धीरे से अपना सिर उठाया और उत्साहित तांग गोशेंग की ओर उदासीनता से कहा, यह तुम्हारे परिवार की समस्या है, इसमें से कुछ भी मुझसे संबंधित नहीं है। मैं आपकी बीमारी में मदद और इलाज कर सकता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप बाद में स्टार सिटी में फिर कभी दिखाई न दें। तांग गोशेंग एक कदम आगे बढ़े और पूरी गंभीरता के साथ कहा, अगर तुम मेरे हो। धनुष ने उसे रोकने के लिए अपना हाथ हिलाया और ठंडे और अलग भाव से कहा, नहीं। जितना अधिक मैं उस घृणास्पद नाम को सुनूँगा, उतना ही मैं उसका जवाब दूँगा। इसके अलावा, मैं पहले से ही 22 साल का हूँ और मेरा आपसे कोई भी संबंध नहीं होगा। इसलिए बस वार्ड में जाओ और मैं तुम्हारा इलाज वहीं करूँगा। 22 साल का? तांग गोशेंग की भौहें गहरी हो गईं। अगर धनुष की उम्र को संदर्भ बनाया जाए तो वह उनका अपना पोता नहीं हो सकता था, फिर भी उनकी प्रतिक्रिया और उपस्थिति बहुत असामान्य थी। भले ही वह उनका पोता नहीं था, लेकिन शायद उनके और उनकी बहू के बीच एक अटूट रिश्ता था। धनुष, आप मेरे सबसे छोटे बेटे की स्थिति के बारे में जानते हैं और आपकी प्रतिक्रिया बहुत ही असामान्य है। तो मुझे पूरा यकीन है कि आपको कुछ पता होना चाहिए। कृपया मुझे बताएँ, मेरा टैंग परिवार निश्चित रूप से इसके लिए आपको धन्यवाद देगा। वार्ड की ओर चलते हुए धनुष ने ठंडी और अलग आवाज के साथ जवाब दिया, मैं आपके तांग परिवार की कृतज्ञता के बारे में कम परवाह नहीं कर सकता। बेहतर होगा कि आप इस गड़बड़ गंदगी के बारे में न सोचें और अपने अस्थमा पर ध्यान दें। यदि आप चाहते हैं कि मैं आपका इलाज करूँ तो बकवास बंद कर दें। अगर तुम नहीं चाहते कि मैं तुम्हारा इलाज करूँ तो यहाँ ज्यादा देर मत रहो और वापस बीजिंग चले जाओ। तांग गोशेंग के चेहरे पर एक जटिल भाव था। धनुष ने जितना असामान्य अभिनय किया, उतना ही वह अपने संदेह के बारे में निश्चित था। धनुष को अपने सबसे छोटे बेटे और उसकी पत्नी के बारे में बहुत कुछ पता होना चाहिए। फिर भी धनुष के स्पष्ट शत्रुतापूर्ण रवैये के साथ उसने महसूस किया कि उसे अनुचित जल्दबाजी के साथ काम नहीं करना चाहिए। टैंग डोंग और टैंग मिन की आँखों से एक अजीब सी रोशनी चमकी, भले ही वे चुप रहे। हालाँकि तांग युनपेंग ने डूबते स्वर में कहा, धनुष, बेहतर होगा कि आप अपने रवैये पर ध्यान दें। हम धनुष ने ठंडेपन से कहा, आपको लगता है कि मेरा रवैया काफी अच्छा नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता है तो भाड़ में जाओ। तांग युनपेंग को गुस्सा आ गया। वह एक प्रमुख पद वाला व्यक्ति था और क्षेत्र का एक उच्च पदस्थ अधिकारी भी था। कई सालों तक किसी ने उनसे इस तरह के रवैये से बात करने की हिम्मत नहीं की। इसके अलावा उनके पिता की एक अधिक विशिष्ट स्थिति थी और देश के कुछ वरिष्ठ राजनेताओं के समान स्थिति वाले थे। अब हालाँकि एक 20 वर्षीय युवक ने उसे अपमानित किया, जिससे वह तुरंत धनुष के खिलाफ कार्रवाई करना चाहता था। तांग गोशेंग ने तांग युनपेंग को रोकने के लिए अपना हाथ उठाया और तांग युनपेंग की ओर देखा। तभी उसने धनुष की ओर देखा और कहा, फिर मुझे इसके लिए तुम्हें परेशान करना पड़ेगा, दिव्य डॉक्टर टैंग।
वार्ड में लौटने के बाद सुजियांदे ने धनुष को लौटते देखा और जल्दी से पूछा, धनुष, क्या तुम ठीक हो? धनुष ने मुस्कराते हुए अपना सिर हिलाया, अंकल जियांडे, मैं ठीक हूँ। सुजियांदे अपनी तनावपूर्ण स्थिति से शांत हो गए। वह एक ठेठ ग्रामीण आम आदमी था। उनके सभी रिश्तेदार भी वहां के स्थानीय किसान थे। उन्होंने यह भी सोचा कि तांग गोशेंग पहले कुछ परिचित दिखते थे और वर्तमान में उन्हें अचानक एहसास हुआ कि उन्होंने उन्हें टीवी पर देखा था। वह देश के बड़े नेताओं में से एक थे। वह जितने अच्छे दिल के थे, वह चाहते थे कि धनुष इस तरह के बड़े लोगों को नाराज न करें। लेकिन फिर उसने उस रेखा को निगल लिया जो पहले से ही उसकी जीभ की नोक पर थी। धनुष ने बीमार बिस्तर की ओर इशारा किया और डूबते स्वर में बोला, अपना कोट उतारो और अपना चेहरा फर्श पर टिकाओ। तांग गोशेंग ने जैसा कहा गया था वैसा ही किया और बीमार बिस्तर के सिरे पर लेट गया। हालांकि उन्हें नहीं पता था कि धनुष उनके साथ कैसा व्यवहार करेगा, लेकिन डिवाइन डॉक्टर की उपाधि के साथ यह निश्चित रूप से एक मजाक नहीं होगा। धनुष की उंगलियों ने तांग गोशेंग की छाती के केंद्र प्रतिबिंब बिंदुओं को दबाया और आधा मिनट तक रगड़ा। फिर उसने ली होंगजी द्वारा सौंपे गए अल्कोहल और अल्कोहल कॉटन को लिया और उक्त प्रतिबिंब बिंदुओं को बार बार रगड़ा, जबकि उसकी उंगलियां तांग गोशेंग के फेफड़ों पर सभी प्रतिबिंब बिंदुओं को दबा रही थीं। अस्थमा को ब्रोंकियल अस्थमा के नाम से भी जाना जाता था। यह फेफड़ों के वायुमार्ग की एक पुरानी भड़काऊ बीमारी थी, जिसमें विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं और श्वसन अंग शामिल थे। यदि स्थिति अधिक गंभीर हो जाती है तो इससे निमोनिया हो सकता है। जीर्ण वायुमार्ग की सूजन अक्सर अतिप्रतिक्रियाशील श्वसन पथ के बढ़ने के साथ होती है, जिससे बार बार घरघराहट, सांस की तकलीफ, सीने में जकड़न और खांसी होती है। यदि कोई इसे ठीक करना चाहता है तो ब्रोंकियल बाधा का इलाज करने के अलावा फेफड़ों की सूजन को कम करना होगा। धनुष के पास वास्तव में अधिक प्रभावी उपचार पद्धति थी। हालांकि तांग गोशेंग की उम्र आखिरकार पहले से ही उन्नत थी और काफी कट्टरपंथी उपचारों के लिए उपयुक्त नहीं थी, भले ही इस तरह की उपचार पद्धति का प्रभाव बेहद उत्कृष्ट था। इसलिए धनुष केवल पहली विधि की तुलना में थोड़े खराब प्रभाव वाली कोमल विधि का चयन कर सकते थे। फिर भी विधि कोमल होने के बावजूद इसने आसपास के लोगों को डरा दिया। जैसे ही धनुष के एक हाथ ने ली होंगजी से अल्कोहल और अल्कोहल कॉटन लिया, उसने अपना दूसरा हाथ टैंग गोशेंग के फेफड़े के प्रतिबिंब बिंदु से भी वापस ले लिया। अपने हाथ की हथेली में अपने स्टार बल के प्रवाह के साथ धनुष ने तांग गोशेंग की पीठ पर बार बार वार करना शुरू कर दिया। उसके द्वारा की गई प्रत्येक हिट तांग गोशेंग के शरीर में उसके स्टार बल के प्रवेश का कारण बनी, क्योंकि उसने आंतरिक अंगों, फेफड़ों और श्वासनली की ओर बढ़ते बल को नियंत्रित किया, जब तक कि उसका स्टार बल धीरे धीरे उनमें रिसने न लगा। खांसी खांसी खांसी। एक तेज खांसी ने तांग गोशेंग का शरीर कांपने लगा। उनकी आंखें फूली हुई थीं और चेहरा लाल हो गया था। यहां तक कि उसके माथे की हरी नसें भी उभर आई थीं। आसपास के लोग इस दृश्य को देखकर कांप रहे थे। विशेष रूप से तांग परिवार के दिल में एक विचार अंकुरित हुआ था। धनुष ने कहा था कि वह इस बूढ़े व्यक्ति का इलाज नहीं करेगा, फिर भी क्या वह इस समय प्रतिशोध लेने का मौका ले सकता है और फिर बूढ़े व्यक्ति को पीड़ित कर सकता है।
लगभग दस मिनट बाद तांग गोशेंग को अब खांसी नहीं हो रही थी। धनुष ने धीरे से अपने हाथ पीछे खींच लिए। फिर उन्होंने अपने हाथों को गर्म पानी से धोया और उदासीनता से कहा, अस्पताल के वरिष्ठ चीनी चिकित्सक को क्यूई बढ़ाने और फेफड़ों को नम करने के लिए एक चीनी हर्बल दवा का नुस्खा बनाने दें। तीन से पांच दिनों तक दवा पिएं। वैसे भी राष्ट्रपति ली, वह अब ठीक हैं, उन्हें पहले ही छुट्टी मिल सकती है। अस्पताल में पर्याप्त वार्ड नहीं है, इसलिए हम इसे खाली रख सकते हैं और अन्य रोगियों को देरी नहीं कर सकते हैं। यह ली होंगजी हिचकिचाए। तांग गोशेंग इस समय धीरे धीरे बीमार बिस्तर से उठे और अपनी छाती को सहलाते हुए वहीं बैठे रहे। उसके पुराने चेहरे पर एक हल्का सा उत्साह झलक रहा था। वह स्पष्ट रूप से महसूस कर सकता था कि उसकी सांस विशेष रूप से चिकनी थी, सांस लेने के अपने सामान्य संघर्ष से बहुत अलग थी। यहां तक कि उनका दिमाग भी पहले से कहीं ज्यादा शांत और स्पष्ट था। जिस प्रभाव ने उन्हें सबसे अधिक संतुष्ट किया वह यह था कि वह महसूस कर सकते थे कि उनका शरीर बहुत आरामदायक था, जैसे कि वह कुछ दशक छोटे हो गए हों। उसका शरीर अब बहुत अधिक शिथिल महसूस कर रहा था। अस्पताल छोड़ दो और प्रशासन की औपचारिकताओं को तुरंत पूरा करो। फिलहाल टैन गोशेंग की आवाज अपने साथ पहले से कहीं ज्यादा ताकत लेकर आई। ली होंगजी में धनुष या तांग गोशेंग को नाराज करने की हिम्मत नहीं थी और अब तांग गोशेंग को समझौता करते देख उन्होंने तुरंत आंतरिक रूप से राहत महसूस की। हालांकि जब उन्होंने धनुष को देखा तो उनकी आंखों में बहुत अधिक प्रशंसा थी। तांग गोशेंग कौन थे? वे देश के वरिष्ठ राजनीतिज्ञों में से एक थे, एक सम्मानजनक स्थिति वाला कोई और करोड़ों लोगों से ऊपर। फिर भी धनुष ने उसके प्रति ऐसा रवैया रखने का साहस किया, यहां तक कि ली होंगजी भी उसकी थोड़ी सी पूजा किए बिना नहीं रह सके। के बाद वह अब चीनी चिकित्सा अस्पताल के अंदर नहीं रहे। अब तक उसके पास केवल एक ही विचार था, अपनी मां को देखने के लिए तुरंत किंघे काउंटी में अपने गृहनगर भाग जाना। इससे पहले उसकी मां उसे इस बारे में कभी कुछ नहीं बताना चाहती थी और वह भी उसे परेशान नहीं करना चाहता था और न ही इस मामले में उसे परेशान करना चाहता था। फिर भी अब अलग था। चूंकि वह आदमी अभी भी जीवित था और वानस्पतिक अवस्था में भी था, चाहे जो भी हो, उसे यह बात अपनी मां को बतानी चाहिए। उसकी मां क्या करेगी, वह केवल उसके फैसले का सम्मान कर सकता था। वापस रास्ते में उसने सुबेन और सुकवान को फोन किया और उनसे कहा कि वे स्टार सिटी के लिए न निकलें क्योंकि वह चाहते थे कि वे दोनों सुगांव में उनका इंतजार करें। दो घंटे बाद धनुष वापस सुगांव चला गया था। जब उसने अपनी कार अपनी दादी के आंगन के बाहर खड़ी की थी, सुबेन और सुकियान घर से बाहर निकल आए। धनुष, सुकवान ने उसे बाहर बुलाया। धनुष ने हाथ हिलाया और कहा, तुम दोनों बाहर मेरा इंतजार करो, मुझे अपनी मां से कुछ जरूरी बात करनी है। बात करने के बाद मैं तुम दोनों से बात करूंगा। ठीक है। सुबेन और सुकवान ने एक ही समय में सिर हिलाया।
लॉन्ग डाइनिंग हॉल में स्टार सिटी। आलीशान प्रेसिडेंशियल स्वीट के अंदर तांग गोशेंग लिविंग रूम के सोफे पर सीधा बैठ गया। उसने दशकों से धूम्रपान छोड़ दिया था, फिर भी वह अभी धूम्रपान कर रहा था। हालाँकि उनके बच्चों ने उन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन वे ऐसा नहीं कर पाए। इस समय उसके पुराने चेहरे पर भौहें गहरी झुर्रीदार थीं क्योंकि वह समय समय पर उसके सामने कॉफ़ी टेबल पर अपने मोबाइल को देखता था। वह प्रतीक्षा कर रहा था, जाँच के उस परिणाम की प्रतीक्षा कर रहा था जिसे उन्होंने स्टार सिटी चीनी चिकित्सा अस्पताल छोड़ने के बाद करने का आदेश दिया था। रिंग रिंग रिंग। आखिरकार उनके मोबाइल का रिंगटोन बज गया। कॉल तांग गोशेंग उत्सुकता से प्रतीक्षा कर रहा था। प्रतिवेदन। तांग गोशेंग ने काफ़ी प्रयास के साथ अपनी सिगरेट बुझाई और उसने मोबाइल पकड़ा और कॉल का जवाब दिया। उनकी अभिव्यक्ति और आवाज़ बेहद गंभीर थी। तभी उनके फोन से एक आवाज़ आई, सीनियर चीफ, हमने धनुष की जानकारी की स्पष्ट रूप से जाँच की है। वह इस साल 20 साल का है, उत्कृष्ट शैक्षणिक प्रदर्शन के साथ और इस साल शुआंगकिंग प्रांत के लिए विज्ञान विषयों में शीर्ष स्कोरर है। गृहनगर किंघे काउंटी में सुगाव है, कोई पिता नहीं है, उसकी मां सुलिंगयुन ने उसे पाला था। उनके गृहनगर में अभी भी उनकी दादी हैं। जब टैन गोशिन ने सुना कि धनुष वास्तव में 20 साल का है तो वह अचानक खड़ा हो गया। उसका बूढ़ा शरीर सुलिंगयुन नाम सुनकर कांपने से खुद को रोक नहीं सका। उसे अब पूरा यकीन हो गया था कि धनुष उसका पोता है। उनकी उम्र फिट है। एकल अभिभावक। सब कुछ फिट। सुलिंगयुन लिटिल you के अंतिम चरित्र के साथ उनके सबसे छोटे बेटे द्वारा कहे गए नाम के साथ मेल खाता है। तांग गोशेंग को विश्वास नहीं हो रहा था कि इतना संयोग हो सकता है। रिपोर्ट सुनने के बाद, काफ़ी समय बीत जाने के बाद वह धीरे धीरे सोफे पर बैठ गया। उसकी आँखें कुछ गीली थीं, भीतर एक जटिल अभिव्यक्ति। वह धनुष की नफरत और गुस्से से पूरी तरह वाकिफ थे, साथ ही यह भी समझते थे कि वह ऐसा क्यों है। उसके सबसे छोटे बेटे के साथ जो घटना घटी थी, वह बहुत अचानक थी, इतनी अचानक कि वह सुलिंगयुन के सामने कबूल नहीं कर पाया था। हालाँकि उन्हें न तो कोई सुराग था और न ही समझ में आया कि सुलिंगयुन इतने सालों बाद तांग परिवार को खोजने के लिए बीजिंग क्यों नहीं गए। क्या ऐसा हो सकता है कि उसे यकीन नहीं था कि वह टैंग परिवार की वंशज है, जिसका अर्थ है कि वह पहले से ही टैंक्स की बहू बन चुकी है। तांग युनपेंग जो बगल में खड़ा था, अपने पिता के चेहरे पर जटिल भाव देख सकता था। काफ़ी देर तक झिझकने के बाद आखिरकार वह अपने आप को रोक नहीं सका और उसने पूछा, पिताजी, परिणाम क्या है? तांग गोशेन ने धीरे से अपना सिर उठाया और अपने बच्चों और भतीजे को अपने सामने देखा। उसने फिर सिर हिलाया और कहा, मैं गलत नहीं था। धनुष वास्तव में आपके सबसे छोटे भाई मेरे पोते का बेटा है। तांग युनपेंग ने तुरंत जवाब दिया, लेकिन उसकी उम्र। तांग गोशेंग ने कहा, वह हमें पहचानना नहीं चाहता था और इसे एक बहाने के रूप में इस्तेमाल किया। उसकी असली उम्र 20 साल है और वह अपनी माँ के साथ रहता है और उसके पिता नहीं है।
वह बचपन से सुगांव में अपनी मातृ रेखा से परिवार के साथ पले थे। इस समय टैंग युनपेंग, टैंग मिन और टैंग डोंग समझ गए। तांग युनपेंग ने भारी स्वर में कहा, पिताजी, चूँकि वह हमारे तांग परिवार के वंशज हैं, इसलिए हम उनकी उपेक्षा नहीं कर सकते। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह क्या चाहता है। हमें उसे अपने पूर्वजों के मंदिर के सामने प्रणाम करने और अपने पूर्वजों और परिवार की रेखा को पहचानने के लिए अपने साथ बीजिंग वापस ले जाना चाहिए। इसके अलावा उनके पास शानदार चिकित्सा विशेषज्ञता भी है। वह आपके पुराने दमा को भी ठीक कर सकता है, जिसे आपने इतने सालों तक सहा था। शायद उनमें वास्तव में युंडे को कोमा से बचाने का आत्मविश्वास है। तांग गोशेंग ने दर्द भरी अभिव्यक्ति के साथ अपना सिर हिलाया, आह, उसके लिए अपने पूर्वजों और परिवार की रेखा को पहचानना आवश्यक है, जो मुझे पता है। फिर भी मुझे डर है कि यह एक बहुत ही कठिन प्रक्रिया हो सकती है। आपने यह भी देखा कि जब उन्होंने हमारी पहचान की पहचान की तो उन्होंने कितना गहरा आक्रोश दिखाया। बीस साल से जो नाराजगी का जमावड़ा है, वह कोई ऐसी चीज नहीं है जो थोड़ी देर में मिट जाए। इसके अलावा इस तथ्य की तो बात ही छोड़ दीजिए कि उसने मेरे अस्थमा को ठीक कर दिया है, केवल उस अकेले और परित्यक्त जीवन को ठीक कर दिया है जिससे उन माँ और बेटे को गुजरना पड़ा था, जिसे मैं मानता हूं कि यह हमारा पाप है, क्योंकि उन्होंने इतने वर्षों तक बहुत सारी कठिनाइयों और कष्टों को झेला है। हमारे टैंग परिवार के पास वास्तव में कोई योग्यता नहीं है और उनसे कुछ भी पूछने का अधिकार नहीं है। फिर हमें इसके साथ कैसे आगे बढ़ना चाहिए? पिता, एक पल के लिए विचार करने के बाद टैंग मिन ने पूछा। तांग गोशेंग ने भारी लहजे में जवाब दिया, मैं व्यक्तिगत रूप से किंघे काउंटी जाऊंगा। जाओ और मेरे लिए गाड़ी तैयार करो। मैं भी आ रहा हूं। मैं भी आ रहा हूं। तांग युनपेंग और तांग मिन एक स्वर में चिल्लाए। टैंग डोंग ने भी अपना मुंह खोला, फिर भी इस डर से कि उसके चाचा तांग गोशेंग उसे फटकारेंगे, उसने दृढ़ता से आग्रह को रोक दिया। तांग गोशेंग ने अपना सिर हिलाया, लिटिल मिन, तुम मेरे साथ चलोगे। जहां तक आपकी बात है युनपेंग, चूंकि हमारी बीमारी के कारण हमारा टैंग परिवार बहुत अस्थिर स्थिति में है, तो आपको राजधानी वापस जाना चाहिए और अपने तीसरे अंकल को वहां स्थिति को स्थिर करने में मदद करनी चाहिए। इसके अलावा लिटिल टोंग के मामले को जितनी जल्दी हो सके बाहर किया जाना चाहिए। यहां तक कि अगर हमें इसे विपरीत पक्ष के कुछ हितों के साथ व्यापार करना चाहिए तो उसे वह स्थिति लेनी होगी। कुल मिलाकर यह रिट्रीट हमारे टैंग परिवार की अग्रिम योजना के लिए बहुत मददगार होगा। यह समझ गया। तांग युनपेंग अनिच्छा से सहमत होने से पहले एक पल के लिए हिचकिचाया। सु विलेज किंघे काउंटी में धनुष ने अपनी दादी के घर के आंगन में प्रवेश किया और उसने अपनी मां को अपनी दादी के कपड़े धोते देखा, जबकि सुजियांग फे ने कपड़े धोने में उनकी मदद की। हम धनुष, क्या तुमने मुझे नहीं बताया कि तुम कुछ समय के लिए वापस नहीं आओगे? कैसे? जैसे ही उसने धनुष को देखा, सुलिंगयुन के चेहरे पर एक आश्चर्य की अभिव्यक्ति प्रकट हुई। सुजियांग फेई को अपनी आंखों के पिछले हिस्से से देखते हुए धनुष ने फिर उसे जवाब दिया, मां, मुझे आपसे कुछ महत्वपूर्ण बात करनी है। चलो कोई शांत जगह ढूंढते हैं।
क्या जरूरी बात है? सुलिंगयुन ने हैरान भाव से पूछा। धनुष बगल वाले कमरे में चला गया जहां वह रुका था और बोला, माँ, कृपया मेरे पीछे आओ और आपको पता चल जाएगा। लेकिन आपको मानसिक रूप से तैयार रहना होगा। और कृपया मुझसे कुछ भी सुनने के बावजूद उत्तेजित न हो। सुलिंगयुन अनायास ही हंस पड़ा, तुम सन्नी, तुम इतना रहस्यमय अभिनय कैसे कर रहे हो? ठीक है, मैं तुमसे वादा करता हूं कि मैं उत्तेजित नहीं होऊंगा। साइड रूम के अंदर धनुष ने अंदर से दरवाजा बंद कर दिया क्योंकि उसने अपनी धारणा जारी की और पाया कि सु जियांगफेई गुप्त रूप से छिपकर सुनने के लिए नहीं आया था, बल्कि उस जगह पर बैठ गया जहां उसकी मां चली गई थी और धुले हुए कपड़ों को सुखाना जारी रखा। फिर उसने अपना सिर हिलाया और सुलिंगयुन को देखने के लिए मुड़ा, मां, मैं आज ही कुछ लोगों से मिला था। सुलिंगयुन असमंजस में था कि रो या हंसूं, उह, तुम अभी अभी कुछ लोगों से मिले, तुम्हें मुझे रिपोर्ट करने की आवश्यकता क्यों है? ठीक है, क्या चीन के शीर्ष विश्वविद्यालयों के वे लोग आपको एक जैतून शाखा देना चाहते थे क्योंकि आप इस वर्ष शुआंगकिंग प्रांत में विज्ञान विषयों के लिए शीर्ष स्कोरर हैं? मैंने यह भी सुना है कि कई विश्वविद्यालय हर साल प्रत्येक प्रांत से सीटी के शीर्ष स्कोरर प्राप्त करने के लिए दौड़ेंगे और संघर्ष करेंगे। धनुष ने पूरी गंभीरता के साथ उत्तर दिया, माँ, मैं जिन लोगों से मिला वे शीर्ष विश्वविद्यालयों से नहीं थे। वे उन सभी का उपनाम टैंग था। सुलिंगयुन ने एक पल के लिए खाली देखा क्योंकि उसका रंग बहुत बदल गया था और पीला पड़ गया था। धनुष भारी स्वर के साथ जारी रहा, एक बूढ़ा भी था। वह तांग गोशेंग, साथ ही साथ उनके सबसे बड़े बेटे तांग युनपेंग, उनकी बेटी तांग मिन और उनके भतीजे तांग डोंग जो राजधानी से आए थे, के नाम से जाने जाते हैं। वे बीजिंग के तांग परिवार हैं। सुलिंगयुन का शरीर कांपने लगा। अगर वह जल्दी से दीवार पर खुद को सहारा नहीं देती तो वह फर्श पर गिर जाती। उसका चेहरा बेहद सूना हो गया, उसकी आंखों में डर झलक रहा था। धनुष ने उसकी बाहों को पकड़कर उसे बिस्तर के किनारे पर बैठने के लिए ले लिया। उसके बाद ही उसने जारी रखा, माँ, मुझे लगता है कि आपको मुझे इस बारे में कुछ बताने की आवश्यकता है। निश्चित रूप से मेरे पास अभी भी बहुत सी चीजें हैं जो मुझे अभी भी आपको बतानी हैं, जैसे कि उसके बारे में समाचार, उसकी उसके बारे में खबर। सुलिंगयुन की आंखें हिंसक रूप से सिकुड़ गईं, उसकी आंखों से एक अकल्पनीय अभिव्यक्ति फूट पड़ी। वह अभी भी जिंदा था। धनुष अब नहीं बोला। वह जानता था कि उसकी मां को खबर पचाने के लिए कुछ समय चाहिए होगा। लंबे समय के बाद एक उत्तेजित और परेशान अभिव्यक्ति ने सुलिंगयुन के चेहरे को ढक लिया, साथ ही उसके भीतर कुछ उम्मीदें भी थीं, जैसे वह फुसफुसाई, वह वह कहाँ है? बीजिंग धनुष ने बेहोश होकर जवाब दिया। उसके चेहरे पर नुकसान की एक मोटी भावना प्रकट हो रही थी, जबकि उसकी आंखों के अंदर पारदर्शी स्फटिक आंसू छलक रहे थे। उसने अपने निचले होठों को काट लिया और वह बुदबुदाई, एच वह नहीं मरा। डब्ल्यू वह हमें खोजने क्यों नहीं आया? एच वह स्पष्ट रूप से जानता था कि मैं उस समय गर्भवती थी। धनुष ने उसे टोका, वह बीस साल से कोमा में है, वानस्पतिक अवस्था में है।
क्या? धनुष की खबर से सुलिंगयुन हिल गया और चौंक गया। उसे अचंभे में देखते हुए उसने ऐसा देखा जैसे उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि उसने क्या सुना। वानस्पतिक अवस्था में बीस साल के लिए वह एक पल में सुलिंगयुन फूट फूट कर रोने लगी। राजधानी न जा पाने का अफसोस उसके भीतर एक गहरा पश्चाताप उमड़ पड़ा। वह स्पष्ट रूप से जानती थी कि उसका परिवार वहां था, लेकिन वह उसे खोजने क्यों नहीं गई? धनुष ने उसे धीरे से पकड़ लिया और उसकी पीठ थपथपाई और कहा, माँ, मैं हमेशा से जानता था कि आप एक मजबूत महिला हैं। जब मैं छोटा था। आप बाहर से नरम दिख सकते हैं, लेकिन आपके पास एक दृढ़ और मजबूत दिल है। कृपया रो मत और मुझे उस वर्ष के बारे में सब कुछ बताओ। सुलिंगयुन थोड़ी देर के लिए फूट फूट कर रोई। उसके बाद तभी उसने कड़वे और दर्द भरे स्वर में अपना धुंधला और अश्रुपूर्ण चेहरा उठाया। अतीत में उसे अपने साथियों से बाहर जाने के लिए फोन आया तो उसने कहा कि वह शराब पीकर बाहर जाएगा। उस समय मैंने उसे गंभीरता से नहीं लिया, बल्कि उसका इंतजार किया। मैंने फिर एक दिन, दो दिन, तीन दिन इंतजार किया। वह तब गायब था, बिना किसी खबर के। मैंने पुलिस को सूचना दी, फिर भी कोई नतीजा नहीं निकला। मुझे हमेशा विश्वास था कि वह हमें नहीं छोड़ेगा, इसलिए मुझे लगा कि वह किसी अंधेरी गली में मर गया है। बाद में सुशांगवेन मुझे वापस घर ले गई और मैं तुम्हारे पैदा होने तक वहीं रहा। तुम्हें जन्म देने के बाद मैंने उम्मीद नहीं छोड़ी और उसे और उसके टैंग परिवार को खोजने के लिए राजधानी जाना चाहती थी, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं हुई। मैं डरा हुआ था। धनुष ने चुपके से आह भरी, तुम्हें डर था कि मुझे तांगे ले जाएंगे, क्या तुम नहीं थे? सुलिंगयुन ने चुपचाप सिर हिलाया और उसके रोने के बीच जवाब दिया, बीजिंग का तांग परिवार एक धनी परिवार है और उसके पास भयानक शक्ति और प्रभाव है। अगर उन्हें पता होता कि मेरे पास टैंग युंडे का बेटा है तो मुझे डर था कि वे तुम्हें मुझसे छीन लेंगे। मैंने पहले ही एक पति खो दिया है, मैं अपने बेटे को खोने के लिए कभी सहन नहीं कर सकती। तो इतने सालों में आपने कभी बीजिंग जाने के बारे में नहीं सोचा? धनुष ने पूछा। धनुष, क्या आपको जूनियर हाई स्कूल में प्रवेश करने से पहले याद है? हर साल मैं कहता था कि मुझे अपने रिश्तेदारों को देखने के लिए पड़ोसी शहर जाना है। वास्तव में पड़ोसी शहरों में मेरा कोई रिश्तेदार कहाँ होगा? मैंने मूल रूप से आपके पिताजी के बारे में समाचार खोजने के लिए बचाए गए सभी थोड़े से पैसे खर्च किए। एक दशक से अधिक समय तक मैं हर साल वहां गया। मैं सैकड़ों बार तांगों के पुराने निवास में भी गया, फिर भी मैंने केवल दूर से ही गुप्त रूप से उस स्थान का निरीक्षण करने का साहस किया। हालांकि मैंने कभी किसी को आपके पिताजी के बारे में जिक्र करते नहीं सुना और मैंने कभी उन्हें एक बार भी नहीं देखा, सुलिंगयुन ने कटु और पीड़ापूर्ण अभिव्यक्ति के साथ कहा। धनुष को अचानक आभास हुआ और उसने गंभीरता से कहा, माँ, मुझे लगता है कि आपने सही काम किया है। मुझे आपके द्वारा पाले जाने, मातृ प्रेम प्राप्त करने और महसूस करने में खुशी महसूस हुई। लेकिन क्या पर सुलिंगयुन ने आखिरकार रोना बंद कर दिया और पूछा। धनुष ने उत्तर दिया, लेकिन अब आप क्या करने का इरादा रखते हैं?
सुलिंगयुन ने बिना सोचे समझे उत्तर दिया, मैं तुम्हारे पिता से मिलने जाऊँगा। मुझे उस पर विश्वास है। जब तक वह मर नहीं जाता, तब तक कोई कठिनाई नहीं होगी। वह कोमा में है, बीस साल से ठंडे बिस्तर पर लेटा हुआ है, उसकी देखभाल के लिए मैं उसके पास नहीं रहा। इसलिए जब तक वह जीवित है, मैं जीवन भर उसके साथ रहूँगा और उसकी देखभाल करूँगा। धनुष ने शांत भाव से कहा, माँ, मैं आपकी पसंद का सम्मान करता हूँ और मैं उस आदमी को अपने पिता के रूप में पहचानूँगा। लेकिन आप अच्छी तरह से जानते हैं कि टैंक्स के प्रति मेरे मन में रत्ती भर भी पारिवारिक स्नेह नहीं है। मेरा परिवार और जड़ें इसी जगह पर हैं। लंबे समय तक सुलिंगयुन खामोश रही और उसके बाद चुपचाप सिर हिलाया। धनुष फिर बोला, फिर तुम उसे कब देखोगे? मानो कुछ समझ में आ रहा हो, सुलिंगयुन ने अचानक धनुष की बाहों को उसके चेहरे पर घबराहट और उत्तेजित अभिव्यक्ति के साथ पकड़ लिया। धनुष, माँ जानती है कि तुम एक डॉक्टर हो और मैंने यह भी सुना है कि तुम इसमें बहुत कुशल हो। आप आप क्या आप अपने पिता को ठीक करने में सक्षम हैं? धनुष ने अपना सिर हिलाया, मुझे नहीं पता कि वह किस स्थिति में है, इसलिए मैं अब बेतुके निष्कर्ष पर जाने वाला हूँ। सुलिंगयुन की आँखों में निराशा के अंश उभर आए। लेकिन फिर भी उसने सिर हिलाया और कहा, धनुष जियांगफेई को घर पर अपनी दादी की देखभाल करने दो। हम अब बीजिंग जाएँगे। बीस साल बीत चुके थे और उसने एक बार भी अपने पति को नहीं देखा था। अपने पति के जीवित होने की खबर सुनकर सुलिंगयुन ने चाहा कि उसे देखने के लिए तुरंत बीजिंग जाने के लिए उसके पास पंख हों। वह जितनी देर करती, उसकी पीड़ा उतनी ही बढ़ती जाती। धनुष ने अपना सिर हिलाया और धीरे से कहा, माँ, मुझे लगता है कि हमें अभी भी थोड़ी देर प्रतीक्षा करनी होगी, क्योंकि मुझे लगता है कि कुछ लोग हमें बीजिंग आमंत्रित करने आएँगे। सुलिंगयुन ने एकटक उसकी ओर देखा और एक असमंजस भरे भाव से पूछा, कौन हमें वहाँ आमंत्रित करना चाहेगा? तांग परिवार, धनुष ने उत्तर दिया। सुलिंगयुन की अभिव्यक्ति बदल गई। उसने अपने बेटे को दूर ले जाने के डर के साथ साथ दो दशकों तक तांगों के प्रति युद्ध किया। उसे डर था कि उसका बेटा अब उसके करीब नहीं रहेगा। फिर भी अब वह डरती नहीं थी। उसका बेटा बड़ा हो गया था और उनके बीच का स्नेह न तो प्रसिद्धि और न ही भाग्य से छीना जाएगा। धनुष, तुम इतने आश्वस्त क्यों हो कि टैंक्स हमें आमंत्रित करने आएँगे? धनुष ने धीरे से उत्तर दिया, माँ, वे चाहते हैं कि हम पूर्वजों को पहचानें और वे यह भी चाहते हैं कि मैं उन्हें बचाऊं। सुलिंगयुन ने धीरे धीरे कहने से पहले कुछ देर सोचा, धनुष, तुम आखिरकार उनके वंशज हो और तांग परिवार के वंशज हो, तो आप अपने पूर्वजों को पहचानने वाले हैं। हम धनुष ने व्यंग्य किया, मुझे क्यों करना चाहिए? क्योंकि टैंग परिवार का खून मेरी रगों में बहता है। अगर मेरे पास कभी कोई विकल्प होता तो मैं अपने भीतर सुरक्त प्रवाहित होता। माँ, वे मेरी नज़र में अजनबी के अलावा कुछ नहीं हैं, जबकि मैं हमेशा किसी भी अजनबी से संबंध बनाने से कतराती रही हूँ। और माँ, मैं तुम्हारी पसंद का सम्मान करता हूँ, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम भी मेरी पसंद का सम्मान कर सको। सुलिंगयुन ने अपना मुँह खोला, फिर भी उसे अपने बेटे का खंडन करने के लिए कोई शब्द नहीं मिला। आखिरकार वह केवल बेबसी से सिर हिला सकती थी और धनुष को अपने फैसले का पालन करने देती थी।
धनुष, कृपया बाहर जाओ। मैं पहले खुद को शांत करना चाहता हूँ। अगर अगर तांग परिवार आज नहीं आता है तो हम कल राजधानी जाएँगे, सुलिंगयुन ने कहा। धनुष ने सिर हिलाया और कमरे से बाहर चला गया। जैसे ही उसने सुशियांग फेई को आँगन में कपड़े धोते देखा, वह उसके पास आने से पहले एक पल के लिए चुप हो गया। फिर उसने अपनी जेब से सिगरेट का आधा पैकेट निकाला और एक उसे देने के लिए निकाला। उसने उनकी सिगरेट जलाई और गहरा कश लिया। उसके बाद वह सुजियांग फेई के बगल में पेड़ पर झुक गया और शांति से कहा, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपने चीजों का पता कैसे लगाया? सुशियांग फेई ने अपने गीले हाथ से सिगरेट पर चुटकी ली और फिर मुस्कुराते हुए कहा, यह मैं नहीं था जिसने चीजों का पता लगाया। यह मेरे पिता ही थे जिन्होंने मुझे इसका एहसास कराया। सद्गुणों को पुरस्कृत किया जाएगा और दुष्टों को प्रतिशोध भी मिलेगा, जबकि कुछ लोगों को उनके द्वारा किए गए हर काम के लिए जिम्मेदार ठहराया जाना तय है। मैं इसे उसी तरह देखता हूं जैसे मैंने आपके साथ एक बार किया था। अगर यह पुलिस का जबरदस्त काम नहीं होता तो शायद आप अभी जेल में होते। बस ये धनुष ने शांत भाव से पूछा। सुजियांग फेई ने अपना सिर हिलाया, नहीं। वास्तव में मैंने वापस आने से पहले तुमसे नाराजगी जताई थी। आखिरकार आप काफी निर्दयी थे, तुमने मेरे परिवार को बर्बाद कर दिया और मेरे पिता के बचे हुए जीवन को भी नष्ट कर दिया। लेकिन जब मैंने आंटी और आपकी बातचीत चुपके से सुनी, तभी मुझे एहसास हुआ कि मैं कितना बेतुका था। धनुष ने सिर हिलाया। एक पल की चुप्पी के बाद उसने फिर धीरे से कहा, जाओ अपने हाई स्कूल के तीसरे वर्ष को फिर से दोहराओ। उसके बाद अगले साल सीईटी लें। आपको अपने कल्याण के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है, मेरी माँ आपकी देखभाल करेगी। सुजियांग फेई अचानक मुस्कराए और यह विशेष रूप से उज्जवल था। फिर उसने अपना सिर हिलाया और कहा, मेरे शैक्षणिक ग्रेड के साथ मुझे डर है कि मुझे केवल एक साधारण विश्वविद्यालय में ही प्रवेश दिया जा सकता है। मेरे लिए शीर्ष विश्वविद्यालयों में प्रवेश करना असंभव है, भले ही मुझे अपने हाई स्कूल के तीसरे वर्ष को फिर से दोहराना पड़े। मैं काफी अच्छी तरह से सोच रहा था और जब तक दादी माँ की चोटें पूरी तरह से ठीक नहीं हो जाती तब तक मैं यहाँ रहूंगा। फिर मैं किंघे काउंटी छोड़ दूंगी और अपनी क्षमता के आधार पर अपने दम पर जीने के लिए बाहर चली जाऊंगी। भले ही मैं बाद में जीवन के साथ कितना भी अच्छा कर लूं, मैं अंततः सुपरिवार में अपनी जड़ों की ओर लौटूंगा। फिर मेरा सेल नंबर लिखो। मुझे आशा है कि आप मुझसे तभी संपर्क करेंगे जब आप परिस्थितियों से मजबूर हों, धनुष ने कहा। सुजियांग फेई ने चुपचाप सिर हिलाया। धनुष अब नहीं बोला। उसने एक गहरा कश लिया और फिर आंगन के बाहर की ओर चल दिया। धनुष, सुबेन और सुकवान, जिन्होंने धनुष को बाहर आते देखा, जल्दी से उसे पुकारा। वैसे भी तुम दोनों को कुछ दिन और घर पर रहना होगा। फिलहाल मैं स्टार सिटी वापस नहीं लौट सकता, मुझे कुछ मामलों से निपटने के लिए बीजिंग जाना होगा। जब मैं राजधानी से स्टार सिटी वापस आऊंगा तो मैं आपसे दोबारा संपर्क करूंगा। सुकवान ने मुस्कराते हुए उत्तर दिया, यह बहुत अच्छा होगा। मूल रूप से बिग ब्रदर बेन और मैंने भी कुछ दिनों बाद स्टार सिटी जाने की योजना बनाई थी। क्योंकि आपको वह सिल्वर ड्रैगन ग्रास चाहिए, हम भी उनमें से कुछ प्राप्त करना चाहते हैं। धनुष ने झट से कहा, मैं तुम्हें सलाह देता हूं कि ऐसा मत करो। यहां तक कि यदि आप अधिक लोगों को लेते हैं तो आप केवल पर्वत की बाहरी परिधि के आसपास ही देख सकते हैं।
आपने स्वयं कहा था कि वह भयंकर जानवर बहुत खतरनाक है और सामान्य लोग मूल रूप से इसे घायल करने में असमर्थ हैं। इसलिए पहाड़ की गहराई में यात्रा के दौरान आपके हताहत होने की सबसे अधिक संभावना होगी। सुबेन धनुष के स्वभाव और स्वभाव को जानती थी। उसे पूरी गंभीरता से बोलते हुए देखकर सुबेन ने तुरंत उत्तर दिया, फिर हम आपकी बात सुनेंगे। हम अन्य ग्रामीणों को केवल ऊपर जाने के लिए कहेंगे और चाहे हमें कितने भी सिल्वर ड्रैगन ग्रास मिल जाएं, हम पहाड़ों की गहराई में नहीं जाएंगे। धनुष ने सिर हिलाया, कृपया याद रखें, गर्मी की छुट्टी समाप्त होने से पहले मैं उस भयंकर जानवर को हल करने के लिए यहाँ वापस यात्रा करूंगा। वैसे भी तुम दोनों अपना काम संभाल कर जा सकते हो और मेरी कॉल का इंतजार करो। ठीक है, सुबेन और सुकवान ने उत्तर दिया जैसे वे अगले दरवाजे पर सुबेन के घर की ओर चल रहे थे। दो घंटे बाद दो काली ऑडियां धीरे धीरे आंगन के बाहर खड़ी हो गईं। जब तांग मिन ने दरवाजा खोला और तांग गोशेंग को बाहर निकालने में मदद की, तब आकस्मिक पोशाक में चार अंगरक्षक तितर बितर हो गए। क्या वे यहां पर हैं? तांग गोशेंग ने जर्जर लकड़ी के दरवाजों के साथ साथ जीर्णशीर्ण आंगन को भी देखा। तांग मिन ने सिर हिलाया, पिताजी, मुझे भेजी गई जानकारी के अनुसार वे यहाँ रहते हैं। मैंने जीपीएस का भी इस्तेमाल किया। यह वह जगह है जहां उनका परिवार रहता है। तांग गोशेंग ने चार अंगरक्षकों को देखा और गहरे स्वर में बोला, आप सभी को बाहर रहना है और चाहे कुछ भी हो जाए, आपको कभी भी आंगन में कदम नहीं रखना चाहिए। समझा? कमान मिलते ही चारों अंगरक्षकों ने तुरंत सलामी दी। तांग गोशेंग सामने के गेट से चला गया। जैसे ही उन्होंने आंगन में प्रवेश किया और सुशियांग फेई को देखा, उनकी आंखों से एक विस्मयकारी अभिव्यक्ति चमक उठी और उन्होंने उससे पूछा, युवक, क्या मैं पूछ सकता हूं कि क्या सुलिंगयुन और धनुष यहाँ रहते हैं? सुजियांग फेई कुर्सी से उठ खड़े हुए और वापस पूछा, हाँ, वे करते हैं। और आप कर रहे हैं? तांग गोशेंग ने सिर हिलाया, मैं तांग गोशेंग हूं। क्या वे अब यहां हैं? सुजियांग फेई ने अपना सिर घुमाया और चिल्लाया, आंटी, कोई आपको ढूंढ रहा है। सुलिंगयुन और धनुष घर से बाहर आ गए। जैसे ही धनुष ने टैंग गोशेंग और टैंग मिन को देखा, उसने मन ही मन आह भरी। वह अंदाजा लगा सकता था कि वे क्यों आए हैं, लेकिन उसे उम्मीद नहीं थी कि यह इतनी जल्दी होगा। शायद उसके स्टार सिटी चाइनीज मेडिकल अस्पताल छोड़ने के बाद तांग गोशेंग ने उसकी जांच के लिए लोगों को भेजा था। धनुष ने ठंडे और अलग अंदाज में कहा, तुम यहां क्यों आए? मैंने तुमसे कहा था कि टैंक्स के साथ हमारा कोई संबंध नहीं है। तांग गोशेंग ने कड़वा जवाब दिया, धनुष। मेरा नाम धनुष है, गुर्राया धनुष। तांग गोशेंग एक पल के लिए चुप हो गया। उसने फिर बेबसी से जवाब दिया, धनुष, यह तुम्हारी मां है, मेरी बहू है, है ना? सुलिंगयुन हक्का बक्का रह गया। भले ही उसने धनुष से सुना कि टैंग परिवार के कुछ लोग आने वाले हैं, लेकिन उसने कभी नहीं सोचा था कि टैंग गोशेंग व्यक्तिगत रूप से आएगा। वह उसे जानती थी। वह न केवल राज्य का वरिष्ठ अधिकारी था, बल्कि वह उसके पति का पिता, उसके नाम मात्र का ससुर भी था। तुम? मैं सुलिंगयुन हूं। तांग गोशेंग सुलिंगयुन और धनुष की ओर चला गया और उसने कड़वाहट से कहा, मैंने लोगों को भेजा और लगभग 20 साल पहले पूरे स्टार सिटी में बह गया।
लेकिन यह बहुत दुर्भाग्य की बात थी कि मैं आप दोनों माँ और बेटे को नहीं पा सका। युंडे ने ही मुझे बताया था कि तुम लिटिल यूं कहलाती हो। इस प्रकार बिना अधिक जानकारी के मुझे आपका पूरा नाम नहीं पता था। बीस साल पहले जब मैं व्यक्तिगत रूप से युंडे को लाने के लिए स्टार सिटी गया था, तब मैं तुम्हें नहीं ढूंढ पाया था, इसलिए इन सभी वर्षों में मैंने तुम्हें माँ और बेटे को कठिनाइयों का सामना करने दिया। यह सुनते ही सुलिंगयुन की आंखों से आंसू छलक पड़े। टैंग मिन उसके पास आया और मुस्कुराते हुए उससे बोला, भाभी, आप उन्हें पिता क्यों नहीं कहते? सुलिंगयुन ने अपना मुंह खोला, फिर भी उसकी आवाज बाहर नहीं निकल सकी क्योंकि वह उसके गले में अटकी हुई थी। वह जानती थी कि उस साल उसका पति स्टार सिटी में अकेला क्यों आया था। उसे उसके परिवार द्वारा निकाल दिया गया था और उस वर्ष वह स्टार सिटी के एक अस्पताल में एक नर्स के रूप में काम करते हुए अपने ग्रामीण इलाकों के गांव से चली गई थी। उस समय टैंग युंडे की देखभाल करने वाला कोई नहीं था। धीरे धीरे वे फिर प्यार में पड़ गए और साथ रहने लगे। बाद में वह गर्भवती हो गई, लेकिन उसके पास अभी तक विवाह प्रमाण पत्र नहीं था। लेकिन उसके पति ने उसे अपनी असली पहचान बताई और यह भी जाना कि उस समय टैंग परिवार पर भारी संकट आ पड़ा था। तांग गोशेंग को परिस्थितियों से मजबूर होना पड़ा और उसे अपने पति को परिवार से निष्कासित करना पड़ा और उसने घोषणा की कि उसने पिता और पुत्र के बीच के रिश्ते को काट दिया है। सबसे पहले उसके पति के गुस्से के कारण उसने अपने परिवार से सभी तरह के संपर्क तोड़ दिए। लेकिन जब वह गर्भवती हुई, उत्साह और आनंद से प्रेरित होकर उसने तांग गोशेंग को बुलाया। उसने इस ससुर को टीवी पर देखा था, लेकिन यह पहली बार उसे व्यक्तिगत रूप से देख रही थी, इसलिए वह अभी उन्हें पिता नहीं कह सकती थी। तांग गोशेंग ने मुस्कुराते हुए कहा, छोटे यूं, मुझे पता है कि आपके लिए मुझे ससुर कहना काफी अजीब है। हालांकि आप आखिरकार मेरे बेटे की पत्नी हैं और आपने तांगो के वंश को जन्म दिया है। अगर यह आपकी इच्छा के विरुद्ध है तो मैं आपको अपने ससुर के रूप में पहचानने के लिए मजबूर नहीं करना चाहता। मैं केवल यह आशा करता हूं कि मैं आपको भविष्य में मां और बच्चे को क्षतिपूर्ति कर सकूंगा। सुलिंगयुन ने अपना सिर उठाया और तांग गोशेंग की ओर देखा और कहा, मुझे युंडे को देखना चाहिए। तांग गोशेंग ने बिना किसी हिचकिचाहट के उत्तर दिया, मैं यहाँ आया हूँ, इसका कारण यह है कि मैं आपको बीजिंग में माँ और बच्चे को आमंत्रित करना चाहता हूँ। मेरे यहाँ पहुंचने से पहले मुझे यह भी पता चला कि तुम्हारी माँ घायल हो गई है। तुम चाहो तो उसे भी साथ ले जा सकते हो। सुलिंगयुन धनुष की ओर मुड़ी। शांत भाव से धनुष ने कहा, मेरी माँ का बीजिंग जाने का उद्देश्य उन्हें देखना है, लेकिन हमारा परिवार बीजिंग में नहीं है। यदि आप कर सकते हैं, मुझे आशा है कि आप हमें उसे देखने देंगे, क्योंकि हम सच्चे अर्थों में एक परिवार हैं। लेकिन टैंसर हमारे लिए कुछ भी नहीं बल्कि अजनबी हैं।